लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकुन को प्रेस करें के लिए जिए प्रेस करें करें हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ है! कि यह सवाल अच्छा है प्रेट पर एक रेखा खिंचो उसे बिना काटे बिना मिटाए छोटी बनाओ कि यह सवाल हटा हमसे मुझसे क्यों पूछ रहा है पहले आपने पताजी से पूछ पूछ पिताजी पूछ कि आप इस रेका को छोटी कर सकते हैं वो भी बिना मिटाए खोटी करना वह हुं चीजिए तो साप भी मरे और लाटी तूटने वाली बात होगे। ले, तू सवाल का हल पूछ रहा है और तेरे पिताजी कहावत सुना रहे हैं। हैं तो ये कलेक्टर ओफिस में हैड क्लर्प, लेकिन इस चोटे से सवाल का जवाब बेने नहीं मालू है। नाना जी, नाना जी, आप इस रेखा का बिना में चोटी कर सकते हैं। हमसे नहीं होता। अले बेटा, इस बुरहा पर मुझे क्यों परशान कर रहे ह। सवाल किया तूने भी, तो किन से। तेरे नाना जी है तो रेटाइर पुलिस इंस्पेक्टर। लेकिन तरकारी वाली ने कहा कि किलो किछी आने तो सर खुजलाने लगते हैं किछी आने के नएपैसे कितने। पिता जी, आपको जवाब नहीं मालू। नाना जी, आपको नहीं मालू। तो मैं किताब में देखो। ठैठ, ठैठ, सवाल क्या है। एक रेखा को बिना काटे बिना मिटाए चोटी बनाओ यही ना हाँ मा यह देख रेखा मिटी भी नहीं और चोटी भी हो गए अरे किताब में भी यही जवाब लिखा है मा जाए बाबू वो मेरी बेटी है समझे है अरे सीमा तुम तो बड़ी अकल बंद हो यह अकल की बात नहीं अनुभो की बात है वो कैसे जब मैं पांचवी क्लास में बढ़ती थी तो मा ने मेरी पढ़ाए बंद करती इस बात का मुझे बहुत दुख हुआ फिर कुछ महने बाद मा चंपसी मा की मौत का दुख इतना पांचवी क्लास तक पढ़कर इतनी हुश्यार होगी और ज्यादा पढ़ती तो कहीं कि कलेक्टर बंचादी अरे बापनी मर गए है क्या हूं आज अपनी ओफिस में ने कलेक्टर आ रहे है और मैं यहां कप्टे मार रहा हूं आज मेरे पास कोई अच्छी पैंशर्ट के न लो पहन लो यह नए कपड़ कहां से है तिसे से मांगकर नहीं लाई है नए सिलवाय है तुम्हारी लिए मेरे लिए नए कोट पैंशर्ट मागर इसके लिए पैसे तुम्हें आम काने से काम पेड़ गिनने की क्या ज़रूरत और मेरा मन भी करता है कि मैं अपने पती को सुन ना उसमेंसे बचानी है तुम जब घर खर्च के लिए एक रुपया मांगती हो तो मैं मुश्किल से बाराने दे पाता हूं लेकिन मुझे आथानी की जरूरत होती है तुम एक रुपया मांगती हूं और तुम बाराने देते हो बचे ना 4 आने मुझे बनाने की कोशिश कर तुम चार आने बचाती हो, ये सोला आने चूट है, सत-सत बताओ कहां से आई पैसे लिए ठीक है, मुझे भी सलचूट का पता लगाना आता है, सीधी उंगली घी कभी नहीं निकलती, रानी, येदर आओ अब बोलो, मैंने जो कुछ कहा, मैंने जो कुछ कहा, वो सच कहा, एकदम सच, बिलकुल सच, अब क्यों नहीं बहुती, इसी तरकीब से तुमने मसे कितनी बार सची बात निकलवाई, हाँ, हाँ, हाँ थाने पखरी गई, माँ पखरी गई, हाँ बेटा, और वो भी रंगे देखा, इसलिए कहते हैं, बच्चे भगवान का रूप होते हैं, अब सच सच बताओ कहां से है वो पैसे, बताती है, मैंने पी चूडियां गिर्वी रख दी, तुम गुसा करो है, उसने बताया नहीं, क्या, सीमा, आज तक मैंने तुम्हें कोई गहने जेबर नहीं दी, औ तुम सोने की चूडियां से, तो ये काच की चूडियां ची, जब जैसा रंग भाए, पहन लो, और पतनी के लिए सबसे किंती जिवर पती का प्यार होता है, समझे? कुछ भी हो, तुमने जो कुछ ये ठीक नहीं किया, और तुम अभी तक घर में हो, ये भी ठीक नहीं, पड़र किसके कंदों पी चलता है, आपके कंदों पर, क्लिक्क के कंदों पर सार, रर चपरावाशी के कंदों पर, वो इधर की फाइल उदर, और उधर की फाइल उदर, अर।ward क activities, जुषआ ठीक करो, मेरा क्या होगा, तुमारे लिए बाद में सोचेंगे, कि आध में सोच तुम अरे ये भी आविस में कर रहें क्या? मिस्टर मोहन बाबू, अपने हैट क्लार्ट ओ, शेकल में तो बिल्कुल वेती ही है, आकल में भी वेती ही हम न? आप है मिस्टर छोटे लाल जी छोटे लाल है फैमेन रिलीव की फाइलें देखता हूं अकाल पिडित लोगों की साहता है अरे वा, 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 बहुत अच्छे है जिनकी वज़ा से अकाल पढ़ता है वो ही इसकी फाइल भी देखते है जवाब नहीं है, तुम्हारा अच्छा सेलेक्षन है, बेरे गोड़ेशन है हमारे आफिस की बीवल जी मैं चार साल से junior clerk हूँ चार साल से? मैं तुम्हारी औरन तरक्की करता हूँ नोट कर लो जी साब तुम्हारी भी तरक्की जी मैं तो पलाइक के जवाब मत दो अगर यह आफिस में होता तुम्हें तुम्हें को जहपड़े लगाथा यह अपने आफिस का मुराजिम नहीं है सर तुभी एक कार्पेंटर बढ़े ही अपने आफिस की टेबल कुशे की कर ला है अरे मैं वे कितना गदा हूँ नोट करो, रोट करो यह सर यह रोट मत करो जी मैं गोपाल क्या? क्या गोपाल? क्या गोपाल नहीं जूपाल ड्रम जूट बॉलते हो बच्चे नहीं है लेकिन खोपड़ पे बाल तो बहुत है अरे, अरे, वेरी गुट लाफ्टर, वेरी गुट लाफ्टर, वेरी गुट इस्परिक जा देखो, मैं हमेशा अपिस में ऐसे ही जोप माना करूँगा और तुम सब को हसना पड़ेगा और जो नहीं हटेगा, उसकी पगार का तैलेंट, तैलेंट, यह जोप नहीं था, ना लाइक किरत यह कुम करन कोन है आप है, मिस्टर दुबे, बहुत साल से आमारे दफ्तर में काम कर रहे है काम कर रहे हैं यह सो रहे, जहां हाथ रखने का माँ पाव रखे में दुबे, इसे हैं, दुबे, दुबे, जावे, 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 तुमने सब के सामने में अपमान क्या है मैं तुम पर एक्षन लूगा, मैं तुम्हारा कलेक्टर हूँ, कलेक्टर हूँ, मैं कलेक्टर हूँ मैं कलेक्टर हूँ, मैं कलेक्टर हूँ कहलुकर साहब दिन में भी खौबे हो कुलेक्टर साहब माफ करना हमारी नवी कहलुअ नहीं कहलु है इसलिए में उनी की याद में खो गया था अरे भाईं कॉल्यक्टर आफिस पीछह रह गया पीछह रह गया तब तौह भर रोकोँ पस अरे भई पस रोको तुबी जी, कुम्ब करन, कलेक्टर साहब आगे हैं क्या? अभी मेरी, जान बजी, आलो कमला, सुना तुम शादी कर रही हो, और वो भी love marriage जा अपना काम कर रहा हूं, काम ही तो कर रहा हूं वो हादरी का रिजिस्टर अंदर चला गया क्या? तुम रोज तो लेट आते हो, मकर आज इसना घबरा क्यों रहा हूं इसलिए कि कलेक्टर नहीं है और आज पहला दिन है इसलिए थोड़ा घबरा रहा हूं ए मिस्टर, येस मिस्टर, पहले उठाओ टोकरी बहुत ही गरम है छोकरी, ये लेखी टोकरी पापू? क्या है पापू? तुम मुझे इनी जोल से क्यों पठाखते हो पापा? मिस्टर मंसी, तुम्हारी अखल तो बिल्कुल मारे गई है तुम जानते हो आज नहीं कलेक्टर आ रही है और फिर भी शैतान के बच्चे को या ले आए हो तो फिर किस शरीक की बच्ची के पास छोड़ कर आता? अगर मैं 24 गंटे सरकारी नौकर हूं तो 24 गंटे इस बिन मा के बच्ची का बात दी हूं इस बात को कलेक्टर भी इंकार नहीं का सकती हूं क्या चाहिए मेरे राजा बेटे को? मुझे मात हुए कोशिश कर रहा हूं बेटे भगवान को भी तेरी मा की जरूरत थी देवी ती क्या आप पाई मा चलेगी चलेगी ना? अरे मैं भी तो इसी के खौप देख रहा हूं अपनी शकल रिखिए शिषे में बच्ची की पुछ लगाए पिता है और बीवी के खौप देखिए अगर मेरे बीवी नहीं बन सकती तो ना सही मेरे पपु की मा तो बन जाओ कलेट्र की गाड़ी आगई कलेट्र की गाड़ी आगई पपु पापा क्या है बे? मुझे सुवा आरी गै अबे कलेट्र आरही है आप शू या शी कुछ भी नहीं ये ले बोतल मुम है और गर्गर नीचे करके सो जा नमस्ते माडम नमस्ते आईए ठलिक करने की आगए हम हम आफिस में कितने वीवाग हैं? 18 यहां कुल कितने लोग काम करते हैं? 250 लोग मैडम और आवते कितनी हैं? 90 हम गुड सेक्शन में चले? यह यह जर्नल सेक्शन है हम आप है मिस्टर बिहार इलाग जी नमस्ते नमस्ते बहुत सीनर वरकर गुड अच्छी और भरी बादी हो जाए आप है मिस्टर मोहन अपने हैट प्लाग आफिस के कायदे कानून को बड़ मुस्ताहदी से बालते हैं बड़े मेंती और जिम्यदार हैं आप मून कर इन पर विश्वास किया जा सकता है यह बात है आफिस की जरूरी फाइले इनके पास हैं और आफिस की तमाम रास की बातें यहीं की जानकारी में रहती है देखिए कोई रास खोलने न पाए जी आए दूसरा सेक्षिन देखिए नहीं बात नहीं देखूंगे पहले मैं अपने कमरे में जाओंगी यहीं देखिए यहीं देखिए मोहं चलो चलो तेर हो रही है अब घर चले ऐसी भी क्या जन्दी है देखो जीज़े हम दोनों कॉलेज में पढ़ते हैं करने वालों को चहिए कॉलेज छुटते ही सीधे अपने घर चले जाए और जो मेरी तरह अपना शहर चोड़कर यहां आए और जो होस्तल में रहते हैं वो क्या करें वो वो आफ बंद करके अच्छे बच्चों की तरह सीधे होस्तल चले जाए मैं बच्चा हूँ जी नहीं आप तो बुड़े हैं मैं बच्चा हूँ हिलना नहीं वांते अर्य यह क्या उठी शर्म नहीं आती अब तुमने इने का कि मैं बच्चा हूँ इसलिए मैं आराम से आपके बड़ने लेगा अच्छा यह बात है जी हाँ यह बात है अब मेरी समझ में आय कि घर जाने कि इतनी जल्दी क्यों है आप क्यों बताओ आपके घर में आपकी दादी मा इंतजार कर रही है नहीं, मेरी दादी मा भी नहीं है और मा भी नहीं दादी मा भी नहीं है, मा भी नहीं है आच आपकी पर बताता हूं आपकी फैन आपकी रहा देख रही है गलत फैन नहीं? आप मेरे बताब भाई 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 भी नहीं जी मैं तो एक लौती बेटी हूँ एक लौती बेटी अच्छा आपकी बर्वत आता हाँ एकदम करेक्ट जैसे ही आप अपने घर में जाईएगा वैसे ही आपके पिता जी आप पर भड़क होती जानती हूँ क्या कहेंगे खबरदार अगली बार तू घर से बाहर दिखली तो तेरी चंगडी तोर दूँगा क्या समझ रखा है तूने मुझे है गलत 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 मेरे पिताजी मुझे कभी नहीं राटे कभी नहीं राटे तो फिर आप एक काम कीजिए आप सीधे अपने पिताजी के पास चले जाएए और कहिए डैडी डैडी मुझे किसी से प्यार है यह बात है हाँ उनसे कहो कि मुझे एक सुन्दर खुबसूरा फोनहार लड़के से मौभबत है वाँ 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 मैं कहूं तुम मर्द हो अगर मुझे से शादी करने है तो तुम खुद जाके ने पटाजी से बात करो फह करने के लिए त्यार हूं यह एक बात कि अगर मैं आपके डैडी के पास गया Egyptian मेर मेरे जवाब देखे पता जी मैं आपकी बेटी से प्यार करता हूं तो आपको वाह, आगई आशा, आगई, पिता जी नहीं होए, आतिर होंगे बिटी, तुम उहाँ धोले, मैं तुर ले चाय बना के लाशी हूँ पिता जी, हाँ बेटी, क्या बात, ये क्या पिता जी, आने में इतनी देर कर दी, बेटी, मैं छारा कॉलिज का एक मामूली से चपला थी, प्रिंसिपल साहब और बाकी लोगों के आने से पहले मुझे वहाँ पहुचना पढ़ता है, और जब सब लोग घर चले जाते हैं, तुम हरी बात और है, तुम कॉलिज में पढ़ रही हो, इसनी जल्दी कर वापस आ सकते हैं, जल्दी कहां, अभी-अभी का आई है, अभी-अभी आई, क्यो आशा, कहां गई तुम, कहें नहीं पिता जी, हां, रास्ते में एक लड़की से मुलाकात होगी थी, मेरा पिता जी, मैं बड़े अर्मान और बड़ी में पढ़ा रहा हूँ, मैं नहीं चाहता कि मेरी गरीबी तुम्हारी पढ़ाई के रास्ते में रुकावच प्यादा करें, और दुनिया तुम्हे एक चप्रासी की बेटी कहकर तुम्हारा मजाइक हो, यह क्या कह रहे है, पिता जरीब अनपड़ बाप की बेटी कहकर पुकारें, इससे तुम्हे यह चाहूँगा कि कल वही लोग मुझे पड़ी लिख्षी और वहशार बेटी का बाप कहें पिता जी रूप ये तेरा जिसने बनाया वो, कहीं मिल जाये तो हाथ उम्लूँ रंग ये तेरा जिसने सजाया वो, कहीं मिल जाये तो हाथ उम्लूँ कहीं मिल जाये तो हाथ उम्लूँ रूप ये तेरा कारी कारी रतियां से काजल चुराया तेरी प्यारी प्यारी हकियों में लगाया कारी कारी रतियां से काजल चुराया तेरी प्यारी प्यारी अखियों में लगाया मुक्त पे सवेरा जिसने सजाया वो कहीं मिल जाये तो हाथ मूम लूम कहीं मिल जाये तो हाथ मूम लूम को रुखे तेरा सुन्दर ऐसी तोई कभी ता नहीं है सुन्दर ऐसी तोई कभी ता नहीं है अंग अंग तेरा जिसने बनाया वो कहीं मिल जाये तो हाथ मूम कहीं मिल जाये तो हाथ मूम लूम रूखे तेरा गोरा बदन जैसे शीशे का प्याला बन गया मैं तो दिन की ये मत वाला गोरा बदन जैसे शीशे का प्याला बन गया मैं तो दिन की ये मत वाला हाल ये मेरा जिसने बनाया वो कहीं मिल जाये तो हाथ मूम कहीं मिल जाये तो हाथ मूम रूख ये तेरा जिसने बनाया वो कहीं मिल जाये तो हाथ मूम कहीं मिल जाये तो हाथ मूम दूख रूख ये तेरा अरे क्या हुआ अरे अपने कॉलिज का प्रिंसिपल थोड़ी ना ये तो एक मामरी चप्रासी है लेकिन मौ ओफव इसमें घबरानी क्या वात है हमने कोई गल्ती थोड़ी ना किये बबुजी चोटा मूं बड़ी बात ना संजी आपका इस तरह किसी लड़की के साथ भूमना ठीक नहीं ठीक नहीं जी क्यों कि आपके पढ़ाई के दिन है आपको अपनी पढ़ाई में ध्यान देना चाहिए अरे ये किस ने कह कि मेरा ने मेज़य करने का अलक आ ने आndra Во गई जी परेम करने संदोव पराई करने का अलक अमझे में आपCा समझेगा आप के प्यार करन करने का दाइं तो निकल चुका था आशा आपको बुरा ना मानिए जल्दी इसके माबाप से मिल लीजी और शादी कर लीजी जो हुकम महराज होकम देने का आपको हक है और उसे पूरा करने का फर्द हमारा है ऐसे लोगों का कामी है कबाब में हट्डी बनना देखा आशा कॉलिज का एक मामुली चप्राशी भी हमारा मजाग उड़ाई लग गया है भाहिया मुझसे बर्दाश नहीं होता फटा फटा तुम अपना पता बताओ कली मैं तुम्हाई पिता जी से मिलने आता हूं चलो आश आशा आशा घर में है जी अरे तुम यहां क्यों घबरागे मुझे देखकर क्यों मेरे पीशे पड़ेवे हो यार आशा के पिता से मेरी शिकायत करने के लिए यहां तक पहुंच गया तुम मुझे गलत समझ रहो बेटा अच्छा जी तुम्हें आपका बेटा हो गया तब तो मझे आपको पिता जी कह कर बुलाना पड़ेगा पिता जी अरे आशा ये पिता जी किसे कह रहे हो मुझे क्यों कि मैं इसका पिता हूं अरे पिता जी मुझे मुझे मालू ने था कि आप ही अब तो मालू हो गया ना जी आप बोलो क्या कहना जी मुझे कुछ नहीं कहना ह मैं घंच आता हूँ बेटा घबरानी पर जूर्थ नहीं आओ बैठो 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 बैठे मुझे आशा ने सब कुछ बता जिया जी मुझे अपनी बेटी पर पूरा पूरा वहरोसा है अगर मेरी बेटी ने किसी को अपना जीवन साथे बलाने का फैसला किया है तो वो जरूर ही रही होगा बैठे जी थैंक यू बैठे एक बात और है जी प्यार और महबत हम गरीबों के बसका रोग नहीं हमारी तो बस एक ही दॉलत है वह हमारी इतर बेटर यही होगा बैठे कि तुम यह शादी जल्दी से करड़ा है जी आप मैं करने के लिए तयार है तुम्हारी तयारी यह काफी नहीं तुम्हारे माता पिता की रजामंदी भी तु चाहिए पिता जी आप चिंता मत कीजिए मैं आज ही उन्हें एक चिठी लिख देता हूँ आप शादी की तयारी कीजिए वो लोग आजाएंगे यह खुशकबरी सुनका वो लो खुशी से पागल हो जाएंगे पागल हो गया है पागल इसका दिमार जुरूर खराब हो गया है क्यो जी हमने इसे पागल के लिए भेजा था या प्रेम निलागा चाने लिखता है मुझे मालूम है आप लोग मेरी शादी के लिए राजी नहीं होँगे इसलिए यह पत्र लिखता हूँ जब आपको यह पत्र मिलेगा मेरी शादी हो चुकी होगी शादी की तो भी चपराथी की लड़की से, दिदी, एकी तो भांजा है मेरा, क्या का सोचा था मैंने उसके लिए, करोरपती के घर से पहू आएगी, धूमधाम से दावत होगी, मुमादर दहेश मिलेगा, अहे, अरे वो चपराथी क्या दहेश देगा, वो देने के लिए नह यह नहीं हो सकता, मौहन की मा, क्यों नहीं हो सकता, इसलिए के लड़का बड़ा हो चुका है, बालिख है, मेरे ख्याल से लड़की भी बालिख है, उन्हें शादी करने का पूरा पूरा अधिकार है, आप ही ने तो मौहन को सर पर चड़ा रखा है, वरना उतकी क्या मजाल क यह कंगाल की लड़की से शादी करता है? हो कंगाल हो या कड़ोर पती, शादी तो हो गई होगी अब मैं क्या करूँ? सुनो, खाम लगो हो चलते हैं, चलकर देखते हैं कि हम क्या का सकते हैं यह ठीक है, चलो दीपी, चलो बाबुजी, फेरे पढ़ने का समय हो गया हाँ पढ़नीजी, मोन बिटे, फेरे पढ़ने का वक्त हो गया तुम्हारे माथा पितावी तक नहीं आया चिंता मत करी बाबुजी, रास्ते में कहीं देर हो गई होगी आते ही होगी, आप कारिया रम करवाएए पंद जी कारिया रम करवाएएएज चलिए शादी कर ले शादी, बुद्रो बैय कर ले की से पुछ कर की शादी कैसे हिम्मत हुई तुझे इस लड़की को हमारी बवबनाने कि हमें मरा समझ लिया क्या तुम चुप रहो जी कैसी गुडियासी लड़की है ना सोचा ना समझा लगे कर रहा ने अरी मैं समझा तुम गर्जोगी इसलिए पहले मैं बरसने लगा मुझे क्या समझ रखा है तुमने क्या मैं इतना भी नहीं समझती कि कब चिलाना चाहिए कब चुप चाप रहना चाहिए मोहन बेते थोड़ा सा समय देते तो बेन बाजे के साथ धूम धाम से तुमारे शादी करते अब भी क्या बिगड़ा कम से कम आशिरवार देने के लिए तो आ गए माजी जी ते रहो बेता जी ते रहो बेती आज मैं किपनी खुशी अगवान तेरा लाक लाक शुक्र है सरसे भारी बोज उतर गया संदन जी मैं तो घबरा गया था कि आप इस शादी मंजूर करेंगी भी जाने ही अरे मोहत तुम्हें आयर के इम्तिहान के लिए दिल्ली कर जाना है आज रात को ही जाना माँ गाड़ी का टिकेट भी ले लिया अच्छा तुम एक काम करो तुम दिल्ली से सीधे घर आजाओ मैं बहुरानी को लेकर कली घर वापत चली जाओना यह अच्छा माँ और एक काम करना इम्तिहान के परचे अच्छी तरह लेखना मैं दिन रात तुम्हारे कलेक्टर बनने का सपना देख रही हूं कहीं ऐसा नहों कि बहुरानी की याद में मैं दिन रात खोई रहो और इम्तिहान में से रोजाओ पिता जी सदा सुहागन रो मेरी बच्ची अब रोती कुम समझ जी कुछ नहीं कुछ नहीं ॢाय बेटटी से एक दिन के लिए लग यह कुछ नहीं हूं सुना तुमने ये अपनी बेटी से एक दिन के लिए आलग नहीं रहे फिर हम भी नेजुधा क्यों करें बेटी को बाप की पैसी बनी रहने ज चलिए माजी सुना जी हम चलते हैं यह यही रही गुट अइसे मनुस बाते मुझ से मत निकल महुं की मां तुम बीच में क्यों बोल रहे हो जी क्या मैं इतना भी नहीं जानती कि कब क्या कहना चाहिए आप क्या कह रही है तीथी और साफ साफ बात कहूं जी कान खूल कर सुन लो तुम्हारी बेटी मेरे साथ नह कुछलरप नहीं दलाइगी ये षादे मुझ म मंजूर नहीं ये मेरी बहुं नहीं संद्रब। या थी बहुं आप यैपके बेटे से सेशादी है किस पुछकर हुए शादी हुए आप कुछ अफे हादरी में नहीं ún, लिकिन भगवान के सामने मंदर में दोनों के फिरे पढ़े हैं मंदर में हो या समंदर में लेकिन महन की मा के सामने नहीं हाग आई! कि जवाई वरावो को दिलि भिजकर आइसी बाते ना किची है जवाई कौन किसका जमाई को, शर्म नहीं आती मेरे बेटे को जमाई कहते हूँ, क्या हैसी आता तुम्हारी, छोपड़ों में रहना और महलों के फार देखना आपके विचार ऐसे होंगे, मैंने कभी सपने में बिली सोचा था हाँ, हाँ, तुमने सोचा होगा मेरे बेटे को उल्लू बना लिया, तुमने सोचा होगा रात रात राइस बनने के सपने पूरे हो गए, तुमने सोचा होगा ऐसा दामाद मिल गया, जो बहुत जल्ब कलेक्टर बनने वाला है ऐसा नहीं कहिए माँ जी बगवान के लिए अशान कहिए मुझे बदाया किजिए उसे मेरे सुहाग मत चिनिये मुझे जुकरादी मत जाए माँ जी मेरी माँ नहीं है आपको देखते ही मैं समझी थी कि मुझे मेरी मा मिल गए मुझे अपने चलों में जगा देजे मा, मुझे देजे में चरन देजे मा फिकारियों को शरन देने के लिए मैंने कोई आश्रम नहीं खोल रखा है, तूर है उस्ते आशा एक बात और याद रखना, आज के बाद मेरे बेटे से कभी न मिलना, मेरी बहु होने का दावा कभी न करना, उहें मेरे बेटे की कसम, तुम्हें तुम्हें तुम्हारे मुहम की कसम, चलोगी तुम्हें आशा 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 इस तरह बिना खाय कब तक चलेगा? उदे रोल रोकर आशा की आँखें सुच गई उठो, चार दिन हो गए थोड़ा बहुत खा लो यह क्या, मैं बोले जा रहे हूं और तुम चिप्चा बैठे गो देदी मैंने फैसला कर लिया फैसला? कैसा फैसला? मैं आशा की दूसरी शादी कर दूँगा क्या? दूसरी शादी? ऐसा भी कि भी हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? मैं यह शादी करके रहूंगा बच्चों की तरे बह की बाते मत किया करें सदा से चलिया रीती रिवाजों को कोई तो सकता है रीती रिवाज लोगों के लिए है दशी मैं लोग रिती रिवाज के लिए नहीं किसी के साथ ठोका करना जूट बोलना अपने धन के नशे में सही बात को गलत साबिद करना अगर यही रिती रिवाज है, तो मैं उन्हें नहीं मनता, मैं उन्हें तोड़कर रहूंगा, मैं अपनी बेटी की दूसरी शादी करके रहूंगा मेरी लड़की बहुत बड़ी लिखी है, शुशील है, होशार है, आपको घर की शुबा बन जाएगी वो तो छीक है, पहले आम लड़की को तो देख लें, क्यो नहीं, क्यो नहीं, दीदी, आशा बेटी को अंदर ले आओ, आप देखेंगी तो खुश हो जाएगी, बहुत सुंदर है, भाईयम, जबा चलो, अरे मैंने कहों से ले आओन अंदर, मैंने कह रहा तूमें सरा, मापक दीदी, ये क्या हो गया? तुम भाबगे को चुनों की दे रहती, मगर भाबगे को कोई बदल सकता है, आशा की पेट में मोहन का बच्च्या है, मैंने सोचा था मैं किसमत को बदल दूँगा, मा था गया, लेकिन मा आशा को बरबाद नहीं होने दूँगा, मोहन की मा ने मे इतना पढ़ाऊंगा, इतना पढ़ाऊंगा, कि एक दिन करेक्टरी कुर्जी पर बिठा के छोड़ूँगा बैटम, येस, आफिस की लोगों ने आपके स्वागत में एक मनोरंजन कारिकर में रखा, आप जरूर रहेगा, हाँ इस वक मुझे ऐसे मनोरंजन की खाथ दरूरत है, मैं आउंगी थेंक्यू मैडम किसी गुल की ये किसमत है, के वो सहरे में सजता है किसी को कोई अपने यार की तुरबत पे रखता है एक से फूल गुलिस्ता में खिला करते हैं फिर भी हर फूल की तकदीर जुदा होती है एक से चेहरे एक से चेहरे यहां सब को मिला करते हैं फिर भी हर जुदा होती है फिर भी हर जुदा होती है कफस में बंद है कोई तो कोई आशियाने में नहीं देखा कोई आजाद हमने इस जमाने में तो हमने इस जमाने में जिसे भी हमने देखा परेशान हाल देखा गरज के हर जगा पे बिचा इक जाल देखा आज एक सी पैद में सब लोग जिया करते हैं फिर भी हर कैदे की जंजीर जुदा होती है एक से फूल एक से फूल गुलिस्ता में खिला करते हैं फिर भी हर फूल की तकदीर जुदा होती है फिर भी हर कूल की तकदीर जुदा होती है यही सब के कहाने है यही सब का फसाना है कोई दौलत का है आशिक कोई शोरत का धिवाना है कोई शोरत का बिवाना है इसे हसरत है कोई उसे अर्मान कोई तमन्नाओं से खाली नहीं इंसान कोई पार एक से खाब निगाहों में बसा करते हैं फिर भी हर खाब की आभीर जुदा होती है एक से फूल एक से पूल एक से जहां एक से पूल बुलिस्था में खिला करते हैं फिर भी हर खूल की तकदीर जुदा होती है फिर भी हर खूल की तकदीर जुदा होती है फिर भी हर खूल की तकदीर जुदा होती है है फिर भी हर फूल की तकदीर जुदा हो जी है फिर भी हर फूल की मिस्टर मौन जैसे ही कलिक्टर जी का भाशन पूरा हो उन्हें हार पर मानच जेकी आप नहीं माना जी कहां से पनुआईए स्री मनसुख बाबू और उनके साथियों ने मजबर कवाली सुना कर हम सब का मन बहलाया मुझे बड़ी खुशी है हमारे स्टाफ में से कई लोग ऐसा मनुरंजन पेश करने में भी खुश्यार हैं एक से फूल गुलिस्ता में खिला करते हैं फिर भी हर फूल की तगदीर जुदा होती है शायर का कहना भी कितना सच है यह हम में से कई लोग अपने अनुभव से जानते हैं खर मुझे उमीद है आने वाले दिनों में भी इस तरह के कही कार्यकरम पेश किये जाएंगे धन्यवाद लीज कर दो कर दो दो एंगे शाकिन मुझे देखे बेचे अरे तो इतनी जल्दी आ गए अगर मुझे मालूम होता तो हम सब साथ पिच्चर देखने जाते लेकिन क्या पिच्चर थी छी नाच तो ऐसा के देखा ही नहीं गया नाचने वाली ने सर्फ इतनी सी अंगिया बांध रखी थी सारा पेट दिख रहा था माना कि पेट के खाति नाच रही थी मगर पेट दिखाने की क्या जरूर्ट थी लेकिन आज तो मैं सिर्फ खोई खोई से क्यों हो हुआ है हां मैं तो भूली गई आज नहीं क्लेक्टर आने वाली थी ना कैसी है वो बड़ा रुबाव होगा उसका गलमी हिलों का हर पहनी थी या मोधियों की माला की बड़ाइयर वायरी सिर्फ अमा ठीका रही थी ये उस नाचने वाली के अला अफ़ऍने वाली के थारा प्रिश सत बर्च सौरत प्रेत में तो क्या मोध्य थी ये ना सीत, प्रिश कर रही होगा वो अन्म क्यों च्रत का रहा हुआ है? लो टो शीमा क्वक मांक्याश कर र कोई गालिया दी उसने मुझे, अब तो पीछा छोड़ो क्यों गालिया दी उसने तुम्हें? आते ही पर रोप गाटने लगी, मंगर ये तो बताओ, उसने अदब से गाली दी या बेया मुझे तु चिलता हुने लगी, अगर तो ऐसे गर्म निजास की है, तो तुम उसके माता हत काम कैसे करोगे। सीमा, तुम्हे इस बात का दुख है कि उसने मुझे बुरा भला कहा? और नहीं तो क्या, आफिर एक और, चाहे वो कलेक्टर चूना हो, वो अगर मेरे पते को धाटे की, तो क्या दुख नहीं होगा मेरे दिल को? आज की ताजा ख़बर क्या है? क्या? यही ना सब कलेक्टर सदानंद का तवादुआ हो रहा है? अबे गधे, तावादिया भी कोई ख़बर होती है, गोपाल, इसे यह भी नहीं पता कि ख़बर क्या होती है, अबे ख़बर होती है, फलाने ने फलाने को चिथी लिखी, फलाने ने फलाने की सुर्मई आंख से आंखे लड़ाई, फलाने ने फलाने को फलाने पिक्चर दि तावल के अंधे को हरे हरा नजर आता है जब मुझे हरा नजर आता तो अंधा की बरुआ है तुम लोग या ख़ए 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 क्या कर रहा है हमारे दिलों में एक शक ने घर पैदा कर दिया है यह लिया फित्वा नहीं को के उनके ग्रमें रही है बंदो ही ब्यदवा नहीं हो सकती इसके तो पतul हिर अंधे बैसे घडा को पती फित्र हो सकते है सर पदी में छोड़ दिया हो अबे बीर बल मालूम होता तेरी अकल का तो दिवाना निकल गया है अबे कनेक्टर जैसी खुबशूरत बीवी को कौन गज़ा छोड़ सकता है तुम लोग यहां काम करने आता है या पकपक करने है अरे इसी क्या होगे का होगे तक तो ठीक था अमने लिए पापा में शी आ रही है ओख ओख अभी शूख अभी शी हमेशा अलग टाइम पर परशान करता है ओफिस का टाइम साड़ेज़ बजे है इसलिए हर एक क्लर को ठीक साड़ेज़ बजे अपनी सीट पर मौज़ीद रहना चाहिए मैं नहीं चाहिए कि कोई भी बिलावज़ा देरी से आए या छुट दिले या स्वारब मुझे कलेक्टर से मिलना है ज़रा थैरी मैं इनसे पूछ कराता हूँ जाइए आपको बला रही है मैं आफिस के मामले में बड़ी सब्थ हूँ मैं किसी भी तरह कि लापरवाई परदाश नहीं करूँगी और हाँ एक बाद तुमें कहने ही भोल गई तीन दिन के अंदर अंदर हर खत्त जवाब दे देना चाहिए समझे ये सुचना सब को पॉंचा दीजाए ये लिचे राइक मैं नेक्स्ट तुर भागे ने बड़ी बेरहनी से हमें दूसरे से जुदा कर दिया कम से कम आज मुझे अपना अपना चरण चुने का निकार दीगे अरे जुचे चाहिए उठिये कोई देख लेगा आप collector है बैठी आप भी बैठी मैं कैसे बैठ सकता हूं मैं तो एक क्लार्क हूं और collector के सामने क्लार्क कैसे बैठ सकता है आपकी पत्मी और बच्चे कैसे हैं जी मेरी शादी के बारे में आपको कैसे मालूप हों मैं मर्दों को अच्छी तरह जाती हूं आप मुझे गलत समझ रही है मेरे साथ जो धोका हुआ उस पर शायद आप विश्वास नहीं करेंगे लेकिन आपको सच बताकर मेरा दिल थोड़ा हलका हो जाएगा मैं जब दिली से वापस आया तो मेरी माने मुझे बताया कि कि आप गंगा में डूपका मर गई मैं तो समझी थी आपकी माने सिर्फ हमारा जिष्टा तोड़ दिया लेकिन उन्होंने तो मुझे भी खत्म कर दिया लेकिन मैंने उस पर विश्वास नहीं किया मेरा दिल कहता रहा कि आप दुरूर जिन्दा है और इसी उमीद को लेकर मैं आग के शहर चल पड़ा बाबुजी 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 मुहांबेटे गजब हो गया महु के मरने की ख़बर सुनके हमबर तो बिज़ी तूट पड़ी मुझसे रहा ना गया इसमें तुम्हारे ससूर जी से मिलने माई यहां चला वगर देखता हो कि बेटी के मौत के दुख के बारे वहां घर छोड़कर चले देगा क्या हाँ बाबु बहुत बुरा हुआ उनके साथ बेटी विचारी गंगा नाने गई ती पैर फिसल गया दूपकर मर गई शिवद्याल जी का कोई पता ठीका ना जी हमें तो कुछ नहीं वालूंग सुना है शैर छोड़कर चले गए अब मेरी समझ में आ रहा है कि वो सारी साजिश मेरे मामा की थी उस किरायदार से काला जूट बुलवाने के लिए मामा नहीं पैसे दिये होंगे कितना बड़ा धोका कितना बड़ा सुल्म यही नहीं पिता जी के स्वर्गवास के बाद उन्होंने मेरी मा को फसाकर हमारी सारी जायदा धड़प लिए और उसे शराब पी-पी कर उड़ा दिया उन्होंने अपने आप को ही नहीं बलकि हमारे सारे घर का सत्यानाश कर दिया मेरी मेरी दूसरी शादी रचानने के बाद मा भी चल बसी है अब इस दुनिया मेरे साथी मेरी पतनी सीमा और मेरे दो बच्चे है एक प्यार की निशानी एक बच्चा बच्चा? कैसा है वह? क्या नाम है उसका? मुझे यह जानकर खुशी हुई कि आप अपने बच्चे के बारे में जानने के रिभेचेन है उसका नाम रमेश है रमेश देखिए मुझे आपसे एक बिंती करनी है बिंती नहीं आप क्या किजिए हमारे बीच की ये दूरी दूरी रहे तो अच्छा है क्योंकि दुन्यावाले हमारे इस संबंद को नहीं जानते ये आप के लिए भी अच्छा होगा क्योंकि आप एक बहुत उच्छे ओदे पर हैं और मेरे परिवार के लिए भी क्योंकि उनका मुझ पर अटूट विश्वास है अब ऐसा क्यों कह रहे है मैं और अच्छी तरह जानता हूँ मेरा मतलब मेरी पतनी सीमा को अब कर दो आए अगर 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 मुआ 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 व वो आप आप गाड़ी में बैठ जाईए मैं आपको घर छोड़ दूंगी साइकल ड्राइवर ले आएगा जी ठीक है साइकल ठीक हो गई है मैं चला जाओंगा आप चाहिए हम दोनों एकी रासे पर जा रही है इसलिए मैं आपको ओवर सिख में करना चाहती मेरा मतलब है मैं जाने जाना चाहले जिन्दिगी के रास्ते में तो आप मुझे कहीं आगे निकल गए तो साइकल और गारे के रफटार में हमेशा है और रहेका यह तू लिट्टी आपने मुझे हात पेनाया था वो कि फोटो गाधिव उस दिन उसने इसे हार पहनाया, आज यह उसे क्या दे रही है, प्रेम पत्र, गोपाल, फिरबा, शुक्रिया, अच्छा, मैं चलता हूँ, अच्छा मैं टेरी वे अवे क्या बत्र, प्रेमाओय क्या अच्छा हूए है, यह उसे हैं, आज है क्या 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 आए है, आए है चुक्ता हूए है। मेम सहाव, बाहर बारिश तो नहीं हो रही है हाँ हाँ बारिश बाहर नहीं हो रही है अच गोड़ इवनिंग रमेश गोड़ इवनिंग ममी अरे रमेश यह क्या शाम के वक्तों बच्ची खिला करते हैं और तुम यह प्रिंटिंग बना रहे हो ममी आपने कलपना से डाड़ी का चत्र बना रहा हूं हाँ ममी क्या डाड़ी ऐसे होंगे नहीं नहीं अच्छा तो ऐसे होंगे ऐसे भी नहीं ऐसे भी नहीं जरुद ठेरे मम्मी डाड़ी ऐसे जरूर होंगे एसे क्या बताओ तुझे मैं इतनी बदनसीब हूँ कि तुझे कुछ समझा भी नहीं सकती क्या है पपु पापा ओ समझ गया तेरे पापा ने जुरूरी मीटिंग का नोट्स बेजा है जुरूर कोई जूरी बात होगी अभी आया क्यों मनसुक बादू बच्चे को भी ऑफिस के घांपर लगा दिया अभे आफिस के नहीं गोटा लेके जो आफिस में हो रहा है अपने ऑफिस के हेरो हेरों का प्यार बड़े जोरों में महिक रहा है अभी तो प्यारे तुम्हें लगाने बजाने के लिए बहुत ही क्यों नमोने तो दिखा करा है अभी नमोना तो पुडिया में बन था मैंने अपनी आखों से देखा कलेक्तार गाणी से उत्री मुश्कुराई प्रेम पत्र उसके होट में दिया और उसमें भी मुश्कुरा कर अपने हाथ में लिया डाइडी रमेश नमस्ते आपने शायद मेशे पहचाना नहीं मैं मोहन हूँ आपका दामाद हूँ सच मानी में मैं बिल्कुल निर्दोश हूँ मुझे खुद धोके में रखा गया आज आशा ने अपने बेटे के हमारे बेटे के बारे में बताया तो मैं खुशी से पागल हुथा मुझे तो यह ख्याल भी नहीं रहा कि वो दस साल का हो गया होगा यह चोड़े मोटे खिलोने लाएं उसके लिए मैं मैं चला जाओंगा एक बार नजर भरके अपने बेटे को देख लें दीजे उसके बाद मैं चला जाओंगा प्रमेश इदर आओ आया जिसके आगे देगे यह कौन है नाना जी तुबहा यह कलेक्टर ममी के सामने हाथ बांग कर खड़े रहने वाला एक मामूली हैट क्लार्क जिसे एक जमाने में ये भी मालूम न था कि गरीबी और अमीरी में क्या फरक होता है एक बेवक्त आने वाला बिन बुनाया महमान इस्ते करो कि चला जाए यहांसे करो कि चला जाए यहांसे जाए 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 ना गिता हूँ यह क्या आज से तुम कुछ खाई नहीं रहा हो रामेश यह रहा तुम्हारा सामान मम्मी आपके दफ्टर के हेक्लर काई थे हाँ मम्मी और नाना जी के कहने पर मैंने उन्हें घर से निकल दिया अच्छा तुझा पिता जी वो पहली बार हमारे घर आये और आपने सम्मान के बजाए उनका अपमान किया उने घर से निकाल दिया तुम शाहिद भूल गई उसने तुम्हे अपनी जंदगी से निकाल दिया लेकिन मैं कभी नहीं भूल सकता इसली मैंने उसी की संतान से उस एवान को इस घर से निकाल दिया तो बद्ले की आज में पहले आ हूँती है वो जिन्दगी वर तनग पर बिलक तर यही अगर यही आपकी तमनना है तो आपकी तमनना कभी पूरी ना हो यही मेरी भगवान से प्राथना है मत भूलो कि मैंने तुम्हें क्रेक्टर बनाया है एसानों को भुला देना इंसानियत नहीं है दुश्मन को भी शमा कर देना यही इंसानियत है बिटाजी अगर मुझे मालूम होता है कि मेरी बेक ये कायर कमेने की तरवतारी करेगी तो मैं उसके क्लेक्टर नवचा है अगर मुझे ये मालूम होता है आप मेरे हाथों से मेरे पती का अफमान कराने के लिए मुझी कलीटिर बना रहे हैं कभी कलीटर नहीं बनती कभी में यहीं, कभी में यही, कभी में ओम महेश्वराय नहहा, ओमशंबवे नहाइ, ओम पिनाktके नहाइ किसके नाम से पूजा करनी है इनके नाम से आज इनका जनम दिन है मोहन नाम है मेरा गोत्र भरत वाज रस्ता चोड़ो रस्ता चोड़ो सब लोग एक तरफ हो जाओ रस्ता चोड़ो जरा लीजिये मैं अभी आया कि कौन ही यह यही क्लेक्टर है ओ क्लेक्टर होगी आफिस में या मंदर में बहुदाओ किस लिए हम सब इससे कम हैं क्या पुजा ली ने पूजा की थाली वापस लौटा थी मुझे तो कोई अप्शुकर लग रहा है नमस्कार नमस्कार पूजा आपके नम से की जाए जी नहीं आज इसका जैनम दिन है इसके नम से पूजा वरानी है इसका नम देव जी इसका नम इसका नम इसका नम नोहन गोतर भारत दुआ जाए पूजा करके जाएंगे कोई ज़रूरत नहीं मेरे नाम से बहुत दूमदाम से पूजा हो रहे है हमारे और भरवान की बीश मंदर के नंदी वैल की तरह नजाने कहां साय तक की मैं भी देख लेती है हों हों होजा थे तक कर दो है कि अई पर मुदर के नजीए अग्टार आग्दिल में मैंने अपने हीरों को देखा जनते हों क्या कर रहे थे हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है अभे, मैंने तुम लोगों को गच्चे चावाल दी और तुम लोगों ने नमक मिर्टी मिलाकर खितले पका डाले हाँ हाँ बैठी तो आप ही कलेक्टर हैं आज पहली बार मैं आपको इसने करीब से देख रही है बैठी रहने दीजे आप जानती हैं को हुँ मैं आपके Head Club के पत्नी हुँ जानती हुँ मैंने आपको मन्दिर मेरे देख हथा मैं भी ये पूछन आई हूँ क्या मन्दिर मेरे कलेक्टर और क 질문 में फर्क होना चाहिए बिलकुल नहीं मन्दिर में तो क्या कहीं भी फर्क नहीं होना चाहिए लेकिन फर्क है इस दफ्तर में कई मर्थ कलेक्टर आये और मेरे पती ने उनके माता हथ काम किया लेकिन उन दिनों जब वे दफ्तर से घर वापस आते थे तो खुशियों के फूल बिखेरते चले आते थे और अब अब ना उनकी मूपे वो म बात है ये बात है कहकर हजे में क्यों उड़ा रही है कोई रसोय बनाने वाली दफ्तर में अफसर बनके बैठ जाए तो वो मर्दों को अपनी अफसरी की शान नहीं दिखाए कि तो और क्या करी खुब का मैडम ये जबरदस्ती अंदर कुछ थाई मैने ने रोकने कोशिश की मगर ये माने ही नहीं कौनो तुम अंतर क्यों आई आई अब सुनो जल्दी सिंद के लिए कपचाए लिया आओ ज़ो लिकिन मैडम ये बाश्तर जदीश यू में गो नाओ प्लीज तो दी मैडम बैखिए हाँ हाँ बैखिए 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 अच्छा ये बताईए आपका भुस्सा ठंडा हुआ या मुझ पर और भी भुस्सा निकालना है अगर आपके जगा कोई मर्स क्लेक्टर होता अगर मेरे पती पर नारा जो कर कुछ कहता तो मैं बुरा नहीं मानती मगर एक त्री क्लेक्टर उन पर लार पिली हो ये मैं बरदाश नहीं कर सके इसलिए मैं यहाँ चलिए अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो मुझे माफ करें अरे अरे जे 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 यह आप क्या कर रही है रूए नहीं मैं जानती हूँ और अपने पती का समान बहुत प्यारा होता है आएंदा मैं कभी आपके पती को कुछ नहीं कहूंगी कभी नहीं आपको आपको खुश है नहीं नमस्ते नमस्ते बैठी अदी रानी बिटिया अगला इटम मुजिकल चेर्ज है जिसमें सिर्प महिलाएं भाग लेंगी चलिए एक दो टीन चार पांचे और साथ साथ साथी खेल खेले छूत न जाए साथ आरे साथ साथी खेल खेले जूटन जाये साथ एक दो तीन चार पाथ छे और साथ साथ साथी खेल खेले जूटन जाये साथ गई गई ओ गई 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 नीली जिसकी साडी निकली बड़ी और नाडी रह गये छे किलाडी रह गए ठेक लाड़ी साथी खेल खेले खूट जाए साथ काकसे uni गई यहाँ मैं गई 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 टीखी चिसकी अखियान मिठी पतिया रह गई पाँच है गई की आखियान तीखी स्की अखियान रह गई पाँच है रह को धयारोन अरे एक हारे एक जीते शरम की क्या है बात पांच साथी खेले खेले भूट न जाये साथ गई ओ गई ओ गई ओ गई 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 नाम है जिसका राखी जिसने की चाला की रह गई ती नहीं बाकी एक हारे एक जीते शरम की क्या है बात तीन साथी खेल खेले भूट न जाये साथ इस हार जीत के मुकाबले का पहला नाम कलेक्टर शिर्मति आशा देवी और हमारे हेट कार की पत्नी शिर्वती सीमा देवी ने आपसम मिलकर बाट लिया है क्या जी के गाहिए खड़ अधारीतु क्या है आपको कलक्ती जी नंबलाया एफ ये काम कर्रा हुए उन्होंने भी काम सही प्लाया है कलक्ता नंबलाया नमस्ते, निस्टर मनसुफ, आप ओफिस की फाइल और ज़रूरी कागजाद, इस बच्चे के हाथ पर दे देते हैं, मैं इसको अभी से आप इसका काम सिखा रहा हूं, ताकि मेरे बाद इसको मेरी जगार मिल जाए, पपू, मेडम को नमस्ते कर, ताटा, अभे ताटा, तो जब कोई जाता है तब करते हैं, ये तो अभी आई है, तीन साल तक नहीं जाएंगी, नमस्ते कर, माँ चाहिए, यहो नहीं, क्या आप रोजाना बच्चे को दफ्तर मे लाते हैं, रोजाना नहीं, इतवार और छुट्टियों को दिन छोड़के, सवाल का जवाब ये सच है, आप बच्चे को ओफिस मे लाते हैं, क्या करूँ मैडम, मेरा बच्चा इसलिए ले आता हूँ, इसका मतलब ये है, जिनके बच्चे हैं, वो सभी अपने बच्चे को ओफिस मे लेके आएंगे, उन सब की पत्नी है, मेरी पत्नी नहीं, मैं विद्वा हूँ, मेर मतलब है, मेरी पत्नी विद्वा है, मिस्टर मतलु, शिकाइक ये है, कि आपके बच्चे ने इनकी टेबल का कागस फ़ाद दिया है, इसके बारे में आपको क्या कहना है, कहना ये है, कि मिस्स माला परेशान्थी के पेपर के बारे में किया क्या जाए, मेरे पपु ने मिस्टर पप्पु ऐसे कर तू डिपार्टमेंट में जा दूसरे के लड़कों साथ खेला जा मिस्टर मर्सुख आप कर से अपने बच्चे को आफिस में लाएंगे ये मेरा ओदर है ठीक है कल से में भी नहीं आऊंगा मिस्टर मंसूख आप क्या उल्टी सीधी बाते कर रहें मैं बिल्कुल सीधी बात कर रहा हूं आपको तो मुझे तरस खाना चाहिए देखें न मेरा बच्चा सातवे महीने में पड़ा हो गया था और जब सात महीने कहुआ तो बीडी मर गई आप बताईए, साथ मेरा अखुदे क्या करूँ? आप महर्वानी करके जाईए कहाँ, कुर्सी पे के कोर्ट में? जाईए और अप्रा काम कीजी थेंक यू, सुकर भगवान, अब तीन साल सकी सुर्टा अरे बेटे पप्पू, अकेरा बेटे, क्या कर रहा? अरे बेटे, ये काम कीजी ने कहाँ ने मिली? अरे अंची के पाज़ आप शाबाश, तेरा जवाब नहीं है, अबेटा तो बाप से भी दो घर आगी अज कहाए किसी ने काजी के घर के चुवे भी स्याने अरे अभी तक तो हम लोग खाली मूजुगाली कर रहे थे लेकिन अब चबाने को ऐसे मिल गए दाने के तुम लोगों के होश लग जाएंगे ठीकाने क्या है? क्या बात है? अब ये लाटनी नहीं, ख़जाना मिल जया है अभी तक तो हम लोग बे बर्टी उड़ाया करते थे ना लेकिन अब मेरे बेटे ने परकतर डाले है और सुबूत ले आया है जी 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 एक दूसरे को प्रेम पत्र देना और दफतर में फोटो देखते रहना बैस मुझा ठीक नहीं लगता अरे वारे इमानदारी के पुतले इसको मालूम नहीं के काम करने से तो तरक्की मिलेगी, इंक्रिमेंट मिलेगा लेकिन ये चीज़ कहां मिलेगी अरे प्यार की कहानी, मुहबत की निशानी इस फोटो को देखकर क्या समझे तुम लोग? क्लेक्टर है एट क्लर की रखेल है हहां .. उल्टा समझे उसकी क्या हैशियत कि वो इनको रखेल रखे मैं समझ गया, हैट क्लर क्लेक्टर का रखेला है बिलकुल तू एकदम ठीक समझा अबे तू तो सक मु वीरवल है अरे बड़े भाग है मो.. मो शंके बिल्खुल, देखो न, मैं एक बीजी को तरस रहा हूँ, और किसी के पीछे दो-दो पड़ी हैं, लेकन अब हमें क्या करना होगा, अब करना क्या है, बास का बतंगर बनाना, तिल का तार बनाना और राय का पहार बनाना, रानी की मा, तुम्हारा टेलीफॉन, मेरा होगा, तब यह तु ठीक है ना इनके, क्या कि उदर में अच्छे हो, हलो, आप मोहन बाबु की शिरमती बोल रही है, जी हाँ, आप कौन बोल रहे है, हम आपके हिप चिंतक, शुब चिंतक, देभी जी, हमें आपके खुशी में खुशी, और दुख में दुख, दुख है, हमारा मतलब हम हर हाल में आपके हम दर्द है, वो तो ठीक है, लेकिन बात क्या है, उस बात को सुनने के लिए मन भर का मन चाहिए, की, पेचारी, किसमत की मारी, दुख्यारी, बात यह है, कि हमारे जिले के जिलाधीश, कलेक्टर आशा देवी, आपके पती, मेरा मतलब मोहन बाबू के साथ प्रेम कर रहे हैं, बहुत सीधी हैं आप, और भोली भी, हमें भी कहते हैं वे शरम आ रहे हैं, लेकिन क्या करें, आपके पती और शिरीमती कलेक्टर के बीच, कुछ नाजाइस तालुकात की खबरे, आप समझ तो गई होंगी, कितना तो समझती होगी ना, हालो, हालो, मालूम होता टेलीफून रग दिया, खबर बहुत सा लेट वेठी, वाल तो काम तो बहुत होगया, अब चलो दरा दफतर का भी काम करें, मिस्टर महुन, मैंने फाइल को आपके हवाले करते हूँ, ये कहा था कि ये फाइल बहुत ही ज़रूरी है, इससे समाल के रखना, और आप मुझसे एक बच्चे की तरह कह रहे हैं, फाइल खो गई, आप जानते हैं, इस फाइल के खोजाने से सरकार को दो लात रुबे का न कि ये फाइल कैसे खो गई, ये जानना मेरा काम नहीं, मैं अभी क्लेक्टर से आपके रिपोर्ट करता हूँ, जिना ऐसा मत कीजे, मुझे थोड़ा से समय और दीजे उसे धूनने के लिए, और राइच, मैं आपको दू गंटे के टाइम देता हूँ, एंड यू मस्ट आइ आप जा सकते हैं, प्लीज, सीमा, कभी-कभी आँखों देखा जूटा हो जाता है, इसलिए कालो सुरी बाद पर तो बिल्कुल यकी नहीं करना चाहिए, किसी ने चेलीफोन का दिल लगी की होगी, बच्चे दिल लगी के लिए मिंधक पत्थर मारते हैं, लेकिन उनकी दिल बेटी, ऐसी बातों को इस कान से सुना करो, उसका एंसर निकाल दिया करो, समझी? बैठी? जी ठीक है, आपने इस पे लिखा है, मुझ से मिलीए, इसलिए आए मैं आपके साथ उस फाइल के बारे में बात करना चाहते थी जी, वो जरूरी फाइल खोकर, मैं आपके सामने अपरादी बना खड़ा हूँ विश्वास के साथ आपके हाँ सौपी हुई चीज को, आखिर तक संभाल कर रखना क्या आपका फर्द नहीं? मुझे अफसोस है, मैंने उसे हर जगह तलाश की, मगर वो मुझे कहीं नहीं मिली आपने अच्छी तरह तलाश की? अपनी जान से भी प्यारी चीज की तलाश में जो कोशिश की जाती है, वो मैंने की है, मगर वो मुझे नहीं मिली जब तक इनसान के मन में आशा है, उसे हर चीज मिल सकती है, लेकिन जब वो अपने मन से आशा को निकाल देता है, तो उसकी कोशिश कामयाब नहीं होती मैं, मैं उमिद वाली आशा को क्या रही हूँ, I meant hope, विश्वास Don't doubt my sincerity, मैं सच कहता हूँ, मैं संदीगी भर तलाश करने के लिए तयार था, लेकिन जब से आपकी माल की ख़बर सुनी, मेरे सारे मिंदों पर पानी फिर गया मैं इस फाइल के बारे में पूछ रही हूँ मैंने सोचा हम अपनी लाइफ के बारे में बाते कर रहे हैं, अपनी जिंदेगी के बारे में खैद वो फाइल आपने आखिर बार कब देखी थी? फिश्वी बीज तारीको मैं वो फाइल अपने घर ले गया था पढ़ने के लिए और मुझे अच्छी तरह याथ है कि मैं उसे वापस दफ्तर ले आगा तो फिर वो गई कहा? यही तो मेरी समझ में नहीं आया क्योंकि बाकी की सारी फाइल है तो गोदरेश खाने में मुझूद यकीन मानिए ये जिन्देगी में पहली बार है कि मेरे हाथों कोई चीज खोई है पहली बार आप किसी चीज को खोये हैं ये आप कह रहे हैं और वो मी मुझ से जी लेकिन सहाब आपको ये मालूम होना चाहिए कि वो फाइल बास जरूरी थी इंपॉतन थी अगर वो नहीं मेली तो हमारे दफ्तर की इज़र कर क्या होगा आपकी और मेरे इमांदारी पर शक्किया जा सकता है ये घरेल इमामला नहीं है सहाब ये सरकार इमामला से ये आप मुझे साथ ताप कहकर क्यों मेरे जखमों पर नमक चुड़क रहे हैं और आप मुझे आप-ाप कहकर क्यों तरपा रहे हैं अचा ये बताएए वो फाइल अभी तक बंद नहीं हुई ना जी नहीं और आप ये फूल गए कि जब तक वो बंद ना हो जाए जब तक उसे मिटा ना दिया जाए और जब तक उसे आग न लगा दी जाए उसकी सारी जिमेदारी आप पर है जब हम किसी चीज की तलाश में रहते हैं तो वो चीज कभी हाथ नहीं आती मगर एक दिन जब हम उसकी यात्तक को दिल से भुला देते हैं तो वो ही चीज अचानक आखों के सामने आध हमकती है हम फाइल के बारे में ही बात कर रहे ना Undoubtedly हम हम फाइल के बारे में ही बात कर रहे हैं आपने तो हर बात बोल जा दिया है मैं आपको दो दिन की मुहलत देती हूँ आप फाइल की तलाश किजिए पी ने राई दी है कि इस लापरवाही के लिए आपको काम से मुअस्तल कर दिया जाए उनका कहना भी सही है लेकिन मेरी समझ भी ने आता कि मैं क्या करूँ गुजरी हुई बातों को दिल में रखकर इस गलती के लिए मुझे सजा मत दीजे मेरी जिन्दगी तबाह मत कीजे जिन्दगी को तबाह मर्द करते हैं और अगर अगर यही सवन मैं आपसे करूँ तो अगर मैं आपसे पूछ हूँ कि मेरा भी एक मासम बच्चा है आपसे तो आप क्या जवाब देंगे आप सिर्फ फाइल खोकर मुझसे दया की याचना कर रहे हैं और मैं अपनी लाइफ खोकर भी आपसे दया की भीग तक नहीं मांग सेती क्योंके आपने दूसरी शादी रचा ली है नौ, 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 नौ मैं फाइल के बारे में बात नहीं कर रही हूँ मैं अपने बारे में बात कर रही हूँ I'm not talking about the file, I'm talking about me I'm not talking about me देखा पिताजी, नौ, बज़ गए और वो अभी तक नहीं आए Sina पिताजी, क्या आप ये समझते हैं कि वो अभी तक दफ्तर में होंगी मिजनाओ देखो बेटी, लकडी जल जाती है, तो भी कोईला बनका किसी और के काम आ जाती है मगर दिल जलने से किसी काम करनी रह जाता बेटी, दिल जलने से बहतर यही होगा कि तुम अपने विश्वास को सीच कर और मजबूत बनाओ इसी में तुम्हारा और इस घर का कल्यान है, समझी मामा, ये सवाल हर ले ही होता, हर बार जवाब गलत आता है मैं भी भगवान से यही प्रात्ना कर रही हूं कि मेरा सवाल गलत हो क्या कह रही हो मा मैं तेरी पुस्तक के सवाल के बारे में नहीं, अपनी दिल के सवाल के बारे में कह रही हूं सुरेश, आए तरह सुन मिठा, तू उसका लेक्टर ने का घर जानता है मैंने सिर्फ एक बार देखा है, उनका लड़का हमारे ही स्कूल में पड़ता है फिर तो बहुत अच्छा हूं देख, ऐसा कर, तू उनके घर जा लेकिन देख, इस बात का किछी को पता नहीं चलना जाही वहाँ जाकर क्या करूं मा? देख करा, तेरे पिताजी वहाँ है या नहीं क्यों मा? क्यों और क्या मत पूछ जैसे कहा वैसे कर, जा मुझे बहुत भूक लगी है वहाँ से आकर खाना अगर तू वहांसे अच्छी ख़ब लाएगा कि तेरे पिताजी वहाँ नहीं है तो मैं तुझे मिठाए के लाऊंगी अच्छा मा सुना है कि पुराने जमाने में एक राजा दूसरे राजा का भेज जानने के लिए जासू छोड़ा करते थे मगर यह नहीं सुना के किछी पत्नी ने अपने पती के पीछे जासू छोड़ा हूँ बेटी बेटी यह बहुत बुरी बात है दुनिया में हर बीमारी का इलाज है सर्फ शक की बीमारी का कोई इलाज नहीं यह बीमारी लग जाए इंसान दोस्तों पर ही नहीं बलके अपने आप पर भी विश्वास खो बैशता है रमेश यह कौन है बेटे ममी यह मेरा दोस्त है यह हमारी ही स्कूल में पड़ता है अच्छा क्या नम है तुम्हारा बेटे सुरेश सुरेश जी हाँ मेरे पिता जी कलेक्टर आफिस में हिक्लक है उनका नाब मोहन बाबू है तुम्हारी ममी यह बहन अथी है ना? रमेश की ममी अब जानती है उनने मेरी ममी कलेक्टर है सबको जानती है है ना ममी पहले यह तु बताओ कि तुम दोनों में दोस्ते कैसे हुई हमारे क्लास में एक रमेश ही ऐसा रगता है जो रोज अच्छे अच्छे नए नए कपड़े बदल कर आता है मुझे बहुत अच्छा लगता है कौन? रमेश क्या कपड़े? दोनो तुम्हारे लिए भी ऐसे कपड़े बनवा देंगे पहनोंगे ना? क्या सोचने लगे? तुम्हारे घरवाले कुछ नहीं कहेंगे रमेश तुम्हारे पात इसी तरह की ड्रेस है न? तुरेश को पन्य देदू अच्छा मम्मी रमेश की मम्मी क्या बात है बेटे? अब बहुत बहुत अच्छी है रमेश की मम्मी अच्छा तो अब अपने लड़के को यहां भेज कर दो मेल जोल बढ़ाना चाहता है अच्छा विकारी अगर भीक के लिए हाथ बढ़ाए तो उसे तुक्रा डाल दो लेकिन विकारी को सर पर बिठाना हिमाकत है इस नादान बच्चे का क्या दोश पिता जी उसका सबस्वड़ा दोश यही है कि वो एक कमीने अधोके बाद की अलाद है उससे संबंध रखने वाले ही हर चीज से मुझे नफरत है पिता जी मेरा भी तो उनसे संबंध है इसलिए तो मुझे कभी-कभी तुम सबी नफरत हो जाती है ममी ममी क्या बात है बेटे यह ड्रेश सुरेश को कितनी अच्छी लग रही है अहा तुम दोनों भाई-भाई लगते हो तुम दोनों हमीश आराम अलक्षमन की तरह प्यार से रहना समझे सुरेश बाद में मैं तुमें ख़र छोड़ाओंगी अब ठाल ठाल मैंने तुछे कुछ पता नगा ने भीचप है भीग मामीश शर्म नहीं आती जा मैं तुछी खाना नहीं देती भूगा मार्जी हो पूल ऐसे करेगा पूल करेगा क्यों मार रही उसे मैंने इसे जनम लिया है मार पोस्के बड़ा किया है जो मैं इसे हाथ भी नहीं लगा सकती जान दे लोगी यह पादा तो नहीं होगी अभी तो नहीं हुई लेकिन यही हाल रहा तो बहुत जिल्दी हो जाओंगी यह क्या हो गया तुमें कोई इसे कंगाल समच के नए कबड़े देता है और यह बेशरम उन्हें बेहन कर यहां खड़ा होता है तो क्या होँआ आफिर वो छोटा बच्चा है छोटे बच्चों को तो मार कर सुधरा जा सकता है पर बढ़ों को कैसे सुधरा जाए यह पहलेए क्या बचा रही है ख़र जाने दे यह बताओ हमारी शादी को कितने साथ है दस साल में मैं रहो सुब़ कितने मज़े उटती चार बजे कितने मज़े सुथी राद के वारा बजे मैं दिन भर मरते खबती हूँ किस के लिए कभी कोई गाना सिकी है मैंने, कभी तुम्हारे बच्चों की सेवा में, कभी कुई कमी रखी है मैंने. आधिक तुम कहना क्या चाहिए? कभी रेशमी सारी आयदोने के गहने मांगर मैंने तुम्हे तकलीफ दिया. सीमा कभी मैं अपनी किसमें परोई हो कि मेरे पती कलेक्टर नहीं कलेक्ट है सीमा अगर मेरी जगा कोई दूसरी रखी होती तो आज तक पांगे सीमा रुक क्यों गई, मारो, कूप मारो मैं इस दुख को बरदाश कर लूँगी, उर तक नहीं करूँगी लेकिन इसे बड़ा दुख देकर इस दुख को छोटा मत बनाओ, इसी को बड़ा रहन दो यही पैतना करती है घुमा भी राकी बाती क्यों करती है तुम्हें जो कुछ कहना है साफ-साफ काओ, थोड़े में काओ यह बात है यह बात है आह हा जितनी धया आप में है बाबुजी, उससे आधी भी आपके बेती में नहीं मैंने इनसे कहा कि तरक्की चाहिए उन्होने कहा कि तश्रीफ ले जाए मैंने कहा जी, उन्होने कहा कि गेट आूत जया, गेटा उत तो तुम्हारी तरक्की के रास्ते में क्या अड़्चन है? जी हाँ उसकी जगह तुम्हें मिलनी चाहिए बिल्कुल बाबुजी वो आदमी भी अच्छा नहीं है बहुत बुरा आदमी है इतना भी जानता बाबुजी लेकिन अब चक्कर में फट गया बच्चू हमारे आफिस के एक जरूरी फाइल को जाने के खिक्तर में फट गया आप जी हाँ बाबुजी अगर ये फाइल वाकाई हो गई ना तो हमारे आफिस को कम से कंद दो लाख रुपे की चपत लगेगी तो साँ बुल्कुल बाबुजी Mr. Dubey जी हुजूर जैसा मैं कहूंगा तुम्हें वैसा करना पड़े मैं उससे भी जादा करूंगा हुजूर बस मुझे मोहन बाबु के पुरसी पर बिढ़ा दीने तरकार Yes मैं क्लेक्टिर का पी ये बात कर रहा हूं कहिए क्या Head Clark मोहन बाबु ने ऐसा किया यकीन नहीं होता आप कौन साब बोल रहे हैं What? नाम जायर नहीं करें के देखी मिस्टर गलत ख़बर देकर आप मुझे मुझे मुसीबत में ना डाले हुहु साबित होने पर जूरी काराई करूंगा Yes आप ही मिस्टर मोहन है ना मैं आपकी तलाशी लेना चाहता हूँ तलाशी? क्यों? किस वज़े से? वज़ा है ना मुम्किन मैं इस ओफिस का Head Clark हूँ ये ने मालूम है तलाशी में डाय से ली जा रहे है लेकिन मुझे पर इल्जाम क्या है? मुझे मालूम तो होना चाहिए तलाशी लेने के बाद इल्जाम बता दिया जाएगा देखे, मैं इस ओफिस का एक जिम्मेदार मुलाजिम हूँ Mr. Mahon, मेरी जिम्मेदारिया आपसे ज्यादा है हो सकता है लेकिन मैं किसी को अपने तलाशी ने लेने दू रहा इस्पेक्टर साब आप अपने काराई चुरू कीजिए यह तब क्या हो रहा है मैडम, फोड़ी ज़र पहले मुझे पॉन पे सूचना में कि Head Clark Mohan Babu ने पाचजार परिश्वत ली क्या? किसने सूचना जी? चैनाम ठाउसाद में का? नाम तुस्के बताया नहीं बिना नाम जाना अपने फोन पर यपिन कर लिया एक्शन ले लिया एक्शन लेना जरूर ही लगा मुझे लेकिन मेरी आग्या के बिना अपने पुलिस को बुला कैसे कम से कम आपने हमारे हेटकलर की इज़त और इमानदारी का लिहाद किया होता आपने बहुत जल्दबाजी से काम लिया मैंने जल्दबाजी की या मिस्टर मोहनी मंदार है इसका फैसला तलाशी लेने के बाद हो जाएगा ओ ठीक है लीजे तलाशी मैंडम क्या आपको भी मुझे पर शक है क्या भी चाहते हैं कि मेरी तलाशी ली जाएगा आपके जाएगा यह रहे रुपै मिस्टर मोहन इतनी बड़ी रखम आपके टिफरन बॉक्स में कहां से आई कैसे आई बोलिए क्या जवाब आपके पास यह रुपै मेरे नहीं है इसके सवाब में और कुछ नहीं कह सकता तो उस कंपनी का विजिटिंग कार्ड आपकी जिब में कहां से आया जिसकी फाइल इसाफे से खो गई है इसी का जवाब तो मैं खुद अपने हाफ से कुछ रहा हूँ तो इसका मतलब है आपके पास किसी सवाल का जवाब नहीं मैडम, उस कंपनी के विजिरिंग कार्ड का इनके पास होना और के रभाउ का चोरी चोरी ले जाना इनकी रिश्वत खोरी का सबस्य बड़ा सुबूत है और इससे इन पर लगा दूसरा चार्ज भी खुद बखुद साबित हो जाता है कि वो फाइल खोई नहीं थी, बलके मोहन बाबू ने पाँच हजार के लिए जान भूच कर उस फाइल को गाइब कर दिया था इंस्पेक्टिव, आफिस के नियम के अनुसरमेंट पर एक्षिन लोगी इस सिलस्ले में आपकी जरूरत पड़ी तो वैस खुद आपको फोल कर दोगी अब आप जा सकते हैं, Mr. Jagdish, come to my room क्या आपको पूरा यकीन है कि हमारे head club में रिश्वत ली होगी मोन बाबू हर रोज शाम को साथ बज़े घर जाते हैं लेकिन आज इतनी जल्दी पांच बज़ी घर क्यों चलती है इस बात पर भी गौप करना चाहिए तो अब हमें क्या करना चाहिए उन्हें कुछ मुद्द के रिए सस्पेंट रपना होगा याने आप भी आप भी उने सजा देलाने पर तुले हुए हैं ऐसी बात नहीं मैडम, हमें काईदे से चलना होगा हो, आल राइट आल राइट मैंने काम से मोतल कर दीजे और सस्पेंट लेटर टाइप कराकर मेरे दस्ताखत के लिए भेज़ दीजे जाए जाए मिस्तर मोहन, आई इसे आपको काम पर से मोतल कर दीजे मैंने रिश्वत नहीं लिए मैंने रिश्वत नहीं लिए मुझे इतनी बड़ी सदा मत दीजे मैं मैंने रिश्वत नहीं खाई मैंने रिश्वत नहीं खाई यही कि मैंने निश्वत लिए, इसलिए मुझे आफिर से निकाल दिया, मैं अपनी पत्नी से क्या कहूगा, मेरी पत्नी सीमा इस बात पर कभी विशास नहीं करेगी, और तुमने इस पर विशास कर लिया, आशा? मिस्टर मोहन, खोश में बात करो, किसे तुम कह रहे हो, किसका नामने ब्यद्वी कर रहे हो, लगता है तुम बागर हो गया, मैडम, इससे पेश्टर कहीं ये कुछ और कह बैठे, आप यहां से चले, प्लीज मोहन बाबो, मैं जानता हूँ, जोश में तुमने कलेक्टर जी का नाम दे लिया, और पिये ने तुम्हारा अपमान कर दिया, खेर भूल जो इस पाप, एक तो वही ऊपर वाला है, जिसे तुम किसी भी नाम से पुकारो, वो कभी नाराज नहीं हो, बेतर यह है कि तुम उस किसी तुम्हारा अपमान करने के लिए शेहर में आई थी, बात खत्म होगी बेटे, बहुत जल्द खत्म होगी, पीता जी, मैं कुछ कह रही हूँ, आप कुछ और ही कह रहे हैं, मैं सही कह रहा हूँ, तुम्हारे दिल में खाम का देह की भाब नाम उमन रही, मत भूलो कि प्रिते आइ, मोख नति के लिए और मूझे हो और कुले ह만ती है, तुमने आप फर्स पूरा किया हैं बस Buenos Aries कि आपने मुझे घंले के कि पाहँ गोमनाम का lagi कि बिल जाया न उस वक्त में मैं मामूली से ऐधी दृल्षू में मैं में अची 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 तैलीम दिलवाई, उस के साथ साथ अपनी हैसित भी भड़ाई कल तक जो लोग मेरी गरीबी का मजाख उड़ा रहे थे आदमा उनका मजाख उड़ा रहा हूँ एक बात जाद रखो बेटी इंसान अपने उपर जल्म सह सकता है अपनी बेज़ती बरदाश कर सकता है लेकिन अपनी आउलाद के साथ कभी नहीं बढ़ा सकता बेटी कभी नहीं नमस्ते आओ मोहन बबब आओ बैठो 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 भाई मुझे तुमारी जगे पर काम करते हुँ बिलकुल अच्छा नहीं लगता लेकिन क्या करूं मजबूरन थोड़े दिन के लिए करना पड़ रहा है आपके परिशान होते मैं थो अपनी तनखा लेने आया अर इसके लिए तुम्हें आने क्या जूरू होती खबर भेज़ देते मैं खुद पहुचा देता क्या करें बिहारी बबू लेंदार घर पर आने रग गए हैं इसलिए यहां आना पड़ा पहले ही पूरी तनखा पूरी नहीं पड़ती थी अब आधे में क्या क्या करूँगा कुछ समझ में नहीं आता है अंधेरे में से ही उजाले की किरन फूर्थी है अगवान पे भरोसा रखो सब ठीक हो जाएगा तुम बैठो मैं तुम्हारी तनखा लादा हुचा अरे तुमने ये सवाल इसनी जल्दी कैसे कर दिया मुझे अगर में ठीक जवाब दिया तो आप मुझे क्या नाम देंगी पांच रुपया देंगे लेंदार घर पर आने लग गए हैं इसलिए यहां आना पर पहले ही पूरी तनखा पूरी नहीं पड़ती थी अब आधे में क्या-क्या करूंगा कुछ समझ में नहीं आता आज रुपय क्या हजार रुपय दोगी क्या हजार रुपय हां हां तुम दोनों में से जो जीतेगा उसे हजार रुपए इनामी मिलेगा हा मुमी पूछो सवाल अच्छा ये बता तुम दोनों स्कूल जाने के लिए एक ही समय घर से निकलते हो एक ही समय तुम दोनों घर से निकलते हो मुझे 75 मिनित लगते हैं आफ सुरेश को सवँ खन्टा ऐसा क्यों है? मुझे 75 मिनित लिए सवे तहते है? गलत खलत एक डος गलत प्रमेश की मम्मी, ये क्या सवाज, पच्छतर मेने तोर सवागंड़ा एक ही तो बात है शाबाश, सुरेश जित गया लाईए हजार रुपे हाँ, हाँ, दुरूर मिलेंगे, अभी लादी वो तो ममी ने मज़ाग में कहा था, इतने से सवाल के कोई हजार रुपे थोड़ी ही दे देता है सुरेश, ये लो रुपे, मैं यही चाहती थी, के नाम तुम जीतो इन्हे संभाल कर ले जाओ, और ममी को दे देना, घर खर्च के रिए रख लेंगे सुरेश के सब जाओ, अच्छा ममी, आओ सुरेश चोर को सब चोर नजर आते हैं, कहते हैं कि इन्होंने रिश्वत ली है अगर ये रिश्वत लेते तो आज मैं भी गाड़ी में घूजी, उठ चनफा कमाई तीस दिन में और खतम हो गई तीन दिन में, ध्रेला नहीं बचा, सुत्ते इस दिन बाके हैं न जाने कैसे खर्चा चलेगा सीधी खड़ी रहना, जान जाने ये बचे कब बढ़े होंगे और कब कमाने लगे मा, ये रमेश है, इसकी मा कलेक्टर है मा, तुम कितने पैसों से सुखी हो जाओगी, बोलो कितने रुपे कमा के लाओ होज दिन को बहुत दिन है, बेटा अगर मैंने हजार रुपे कमाए तो काफी है, वो भी एक महीन में नहीं, एक दिन में हजार रुपे? एक दिन में? सटके रहाँ, मा, आंके बंद करो, करो ना, हाथ ठिलाओ, अब आंके खोड़ो, देखो मैंने हजार रुपे कमाए हजार रुपे? और तुने कमाए? जी, हाँ, मेरी मँमी ने हम दोनों से गषात किया एक सवाल पूछा, और कहा जो सही जवाब देगा, उसे एक हजार रुपे संब विए इनाम मिलेगा। सुरिष ने सही जवाब दे कर इनाम जीत लिया। तुम्हारी मम्मी ने एक सवाल हल करने के लिए एक अधार रुपे जी है? हाँ मा, उन्होंने का अपनी मा को दे लेना, घर कर्च के लिए रख लेंगी घर कर्च के लिए? आप समझेगे अच्छा बेटे, अब मैं एक सवाल पूछती हूँ मा, ये गनित में बिल्कुल इक अच्छा है तू चुप रहे रमेश, तुम्हारी ममी कलेक्टर है ना? जी हाँ एक दिन उन्हें हवाई जार से दिल्ली जाना था तुम्हारी घर में पहरेदार है ना? हाँ है पहरेदार ने आकर कहा कि मालकिन मैंने कल रात को सपना देखा था कि आप जी सवाईजास से जा रही है वो सवाईजास का एससिदेंट हो गया आप उसवाईजास से मत जाईए दूसरे दिन उसकी बास सच हो गई वो सवाईजास का एससिदेंट हो गया तुम्हारी मम्मी अग्दम हैरत में रह गई और उन्हें फोरें पहरेदार को बुला भीचा पहरेदार ने उनकी जान बचाई इसलिए उन्होंने उसे इंञान दिया होगा यही तो सवाल है उन्होंने उसे काम पेसे हटा दिया बताओ क्यों मा तुम सवाल पूछ रही हो या कहानी सुना रही हो सवाल का जवाब दो चलो रमेश की ममियास अभी नहीं करेंगी वो बहुत अच्छी है यह मेरे सवाल का जवाब नहीं मैं बताता हूँ बताओ पहरेदार पहरा देने के बज़ाई सोता था राग को सपने देखता था इसलिए उसे काम पे से हटा दिया ठीक है ना बिल्कुल ठीक तुरेश फेल और रमेश पास रमेश तुम जीद गए यह लो एक हजार उसा इनाम अपनी मम्मी को देना और कहना कि गाड़ी में पेट्रोल डालने को रख रहे है यह क्या ममा तुमने उसे जिता दिया हाँ मेटा वो जिते इसलिए मैंने बड़े आद्मियों की पहली बुझाई थी तू विचारा क्या जाने यह हवाई जहास पहरेदार यह वेईसों के दूसरे तुमसियों तू जाए अगर वो अपने आपको सेर समझती है तो मैं भी सवा सेर हूँ पिता जी सुना आपने उस दिन तो आप कह रहे थे उस कलेक्टरनी को इनसे जरा भी हमदर्दी होती तो इन्हे काम से मौतली चूंकरती लेकिन पिता जी उसकी चार को हम इसनी आसानी से नहीं समझ सकते एक तरह तो इन्हे काम से मौतल करती है और दूसरे तरह लड़के काहत रुपए भेजती है लेकिन वो भूल गई कि शेर भूका मर जाएगा मगर घास कभी नहीं खाएगा बड़ी आई खरकरच के लिए रुपए भेजने वाली पप्पू पपू महला जी आपने अपने पप्पू को देखा है क्या कहाँ मेरा पपू पताने नहीं काप हो गया हो गया क्या कहां बच्चे को भला करें तुम किसी बच्चे की मां होती तो पपू, पापा, अरे मेरे जिगर के चुकले, पपू से कह रहा हूं भै, पपू, तु यह क्या कर रहा है, बटे, पपू, मैं तख्वीरे देख रहा हूं, अरे तेरे काम की यहां कौंशी तख्वीर है, अरे यह फाइल यहां के जा गए, इस फाइल के लिए तो बिचार मौन मौन बाबू सस्पेंड हो गए, आ, चल, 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 टेमपरवरी हेटकला साफ, पूरा हाफिस मेरे बच्चे को जीरो बोलता था, लेकिन यह 007 निकला, यह कौन, इसने यह खोईवी फाइल ढूंड निकाली, यह फाइल इस मैगदिन के साई, मेरे ख्याल से मोहन बाब तुझे मिठाई भी मिल जाएगी, दसकाभी है, दसकाभी है, रेक कहीं चलेगा, लदेश सुख गुमा गएगा बड़ी कृपा की भगवान ने, वो फाइल मिल गई, आप भी निर्दोश थाबित हो गए, और मैं भी आपके ख्लाफ कारवाई करने की दुविदा से बच गई, इस दुविदा की वजए मेरी लापरवाई थी, और इस लापरवाई का कारण मेरी दिमागी उलजन, मेरी आ ज्यादा गलतियां करके मैं आपको और दुविदा में नहीं डालना चाहता, प्लीज, मेरा ट्रांसफर करवादीजे, नहीं, ये नहीं हो सकता, मैं जानता था आप यही कहेंगे, इसलिए मैं अपना अस्तिफा लेकर आया, उसे मंजूर कीजे, हम, जिम्मेदारी से भागना बूस्ती लीजे, जिस जमाने में औरते मुसिबतों का सामना मुस्कुराती हुए करती है, आप खिंदगी से भागना चाहते हैं, ये, ये, देखिए, आप मेरा तबादला करवाने करे तयार ने, मेरा इस्तीफा भी आपने मंजूर ही क्या, कम ती, महां, सॉरी, आपको छुट्टी नहीं मिलेगी, और आशा, आपको छुट्टी नहीं देगी मैं कम इन मैंडम, ये, मिस्टर महान, आप पर जूटा इंजाम रगा, मैंडम, किसी नी पांच हजार रुपया इंगेटेवन बॉक्स में रखकर, इन्हें पसाने की कोशिश की, क्या कहा? ये, मैडम, अच्छा हुआ, ये उस साजी से बेदार निकल गए, मैडम, इस रुप़ों को मैं आप क्या करूँ? जब तक पता नहीं चल जाता है कि रुपय किनके हैं, इन्हें सरकारी ख़दाने में जमा कर देना चाहिए, ये ही कानून है. ये बात है? तो पिर आप ही इसे सरकारी ख़दाने में जमा कर देए? जी, लेगे ना? जी ये पैसे तो मैं जमा करा दूँ है, लेकिन मैं चुट्टी के बारे में क्या हूँ? Mr. Jagdish, ये मैडम, हमें आज तक किसी मामले में अपना एक बार दिया फैसला बजला है? मेरे खाल में कभी नहीं. ये चुट्टी मांग रहे हैं और मैं दो बार नामनजूर कर चकी हूँ. हमाल परन पर दो ऐहे हैं. . . झाल झाल कौन? कौन है? आ? पहचाना नहीं, मैं हूँ. इसो पिहा, क्या बात है? मुझे बरबाद करने का जाल फला कर पूछ रो, क्या बात है? मैं तुम्हारी जान ले लूँगा. हलो, येस? मैं सीमा बोल रही हूँ. ओ, आपकी पती है? अहां कहीं? मेरे पती आया है वहाँ? आपकी पती? हाँ, घर की काम के बारे में मुझे उन से कुछ पूछना था, लेकिन वो यहां नहीं. मैंने सुचा, शायद दफ्टर के किसी काम के बारे में आपसे कुछ पूछने आपके बहाँ आये हूँ, फैंके बहाँ? जी, जी, वो यहां नहीं है. आप चुप क्यों है? मैं आपके सामने खड़ी हूँ. मुझे मारता लिए. मेरे जान लेली जी. जीन हाथ उने एक दिन मेरे गलेवी मंगल सुत्र अबाधा था. हाज, अगर वही हाथ मेरा गला घोंटना चाहे, मैं इसे भी अपना सोभार कर समचूंगी. क्योंकि जोस्त्री अपने पती की छाय में नहीं रह सकती. उसके लिए जिन्दगी क्या? और मौत क्या? लेकिन सजा पाने से पहले मैं इतना जानना चाहती हूँ कि मेरा कुसूर क्या है? कुसूर, हालात ने हमें एक दूसरे से अलग कर दिया. लेकिन तुम इसे मेरी गलती समझ कर मझसे बद्दा ले रही हूँ. आज मैं तुम्हे मात हत्म, अधिकार तुम्हारे हाथों मेरी. इसलिए तुमने मुझे सब के सामने अपमानित किया. मुझ पर रिश्वत्खोरी का इल्जाम लगाया. मुझे नौकरी से मौस्तिल किया. मैंने बद्दामी से बचने के लिए और तुमसे दूर जाने के लिए तबादले के दर्खास किया. लेकिन तुमने इसे मन्जूर नहीं किया. मैंने इस घुटन से रहत पाने के लिए उनसे कुछ दिनों की छुट्टी मांगी है. यहां तक कि मैं तुम्हे अपना सीफा देने के लिए तयार हो गया. लेकिन तुमने यह भी मन्जूर नहीं किया. सिर्फ इसलिए कि मैं हमेशाद तुम्हारे साधिकार के नीचे दपकत तिल मिलाता रहूं तुम अपनी इंतकाम की आग में मुझे तिल तिल कर जलाता है. नहीं नहीं जूटे यह फिर तुम्हारे प्रकुर्द रही हूं. यह मेरा दुर भाग क्या है, कि आप मुझे कदम पर गलत समझ रहे हैं. आप तो जानते हैं, दुनिया के हर दिरी से अपना अधिकार सबचती है, कि इसका पती हमेशा उसके साथ हो, उसके पास हो, उसके आखों के सामने हो, किसमत तिनकों से ये अधिकार तो छेड लिया, लेकिन हैसे तो मुझे आपके करीब आने का मौका दिया, मैं जासी ये तो नहीं कह सकी, कि आप मुझे से दूर मच जाएए, इसलिए मुझे साथी का साहरा लेना पड़ा, तो मेरी जुबान ये कह रहे थी कि आपको छुटी नहीं मिलेगी, तो मेरा ये साथी तो रो रहा था, दस साल बाद मुझे आपके दर्शन करने का मौका मिला, बगवान के लिए आप मुझे से दूर मच जाएए, आप नहीं समझेंगे, जब आपको इजादत लिकर सार चुका कर मेरे कमरे में आना पड़ता है, तो मेरा कलेज़ा भट नहीं लगता है, इस देश किस्त्रियों की बहुत तरह से परिशा ली गई है, लेकिन ऐसी परिशा जिससे मैं गुजर रही हूँ, इसी इतिहात्या पुरान के किसी भी पन्ने में नहीं मिलेगी, मारीत नहीं परिशा जुटका दा पाने के दिया पार पार अपना तबादाला करने के बिचार करती हो लेकिन, आ कि अरहता के दर्शन कि लाल साभ цент, है तो लिएकु आख ťा , जखर लेती है , मैं क्या कर दा , मैं क्या करומר, मैं क्या कर मैं बाहर होकर यहां चलाया, अच्छा हुआ तुमने मेरे दिमाग की फुटूर को उतार दिया सच मुछ मैं हर बात में चलबाजी कर लेता हूँ शायद यही वज़े है कि आज भी में सिर्फ एक कलार को और तुम एक कलेक्टर चाह, मैं जाता हूँ इंस्पेक्टर साब यही है वो आजमी इसके बारे मैंने आप दिकर किया था यह शक्त मेरी बेटी के माताहत काम करता है मेरी बेटी ने किसी घलत ही पर इसे जान टपड़ दिया था उसका बदला लेने के लिए यह मकार आजी राथ को मेरी बेटी पर हमला कर देया इंस्पेक्टर अब आप जा सकते हैं जो कुछ भी हुआ है उसके लिए मैं शर्मेंदा हूं मुझे माफ कर दीजे मेरे दमाग किया खराब है विता जी आप भी मुझे माफ कर दीजे इस वक्त आपको कीस चीज की जरूरत है मैं अच्छी तरह जानती हूं यह पाइक लीजे आराम से कश लगाईए और सो जाएए गुद नाइट प्राइट विर्बर तुने कुछ ख़बर सुनी कौनती ख़बर अबे अपना हीरो कलेक्टर के घर के अंदर घुज गया घर के अंदर तुम्हें सब्टा चला अबे आइसी ख़बरों का पता चलता है ट्राइवर से उस ही ने मुझे बताया फिर? पीर पीर क्या उसने तीन दफा दर्वाजा खट-खटाया उसके बादक्र विर्श्रा ऊंदर खोला और क्यलेक्टर पूसरा उरसा पना गीर आदर फिर अपना हीरो अंदर ँद प्र अपना हीरो उिख टूप कर यह जोड़ा यार गानी को पिर क्या हुआ अभै फिर क्या गाना सुनते ही उसके बाप के कान खड़़ा उठे उसने पोरण ही पुलिस को टेलीफोन खड़़ा और एक निट्टपुलिस अगी फिर फिर क्या था अपने हीरो की पत्तें और धीरी हो गई और बिचारा पीपल के पत्रप्दे की तरह कात्या लगा, लेकिन वहरी मुहब्बत बापने कहा तुम्हारा इसवक्त घर के अंदर आना कानून के खिलाफ है बेठी ने जवाब दिया, लेकिन पापा, मैंने इने बुलाया है सरकारी काम से बाप ने कहा लेकिन आधिराज को सरकारी काम क्या हो सकता है। बेटी नी जवाब दिया, पापा हम 24 गेंटे सरकारी नौकर हैं, हमारे लिए तीन क्या और रात क्या। बस ये सुनना था जो बाप के मुपे ताले ही पड़ गया। मा, मा, कलिक्स आ गए, कलिक्स आ गए। कलिक्स आ गए। देखा पिता जी, उन्हें धूंद तरवे आज वो घर तक आ पहुंचे। शुपरभण, ना चाने क्यूं आ रही हैं, उन्हें आ लेना तो मैं पूछता हूँ। आप क्यों पूछेंगे, मैं खुद पूछलूँगी, कैमा से डरते हूँ। देखो, सिमा, कोई उल्टी सीधी बात की, तो तुम्हारा बाप इस घर पे नहीं जाएगा। वो हमारे खर आ रही है। उनके साथ बसुलुकी से पेश आना, यह कहां की शराफत है। जा, उनका स्वागत करो, जाओ, जा। पिताजी, मेरी साड़ी अच्छे नहीं, मैं साड़ी बदन लेती हूँ, आप उनका स्वागत किजेए। आरे पिताजी, घर में चाय बनाने के लिए दूद नहीं, आप जामना बेहन के गर से एक लास दूद लेकर आईजे। नहीं नहीं पिताजी, ऐसा करिए, मैं खुद लेकर आउंगे, आप इन्दर लेकर आईजाए। आरे पिताजी, आप इसे अब बनिया में पाँ जाएंगे, जरो शोट पाइन लीजे। आईए, आईए, मैं आपके हैटलर्ग मोहन का सासरी हूँ, नमस्ते। मैं पुलिस इंस्पेक्टर था, अब रिटायर हो चुका हूँ, जो कुछ पेंजिशन मिलती है, अपनी बेटी के हवाले कर देता हूँ, मैं बेटी के सवाई दुनिया में हाईगी को, सुना है, आप दर्टरुन बहुत सब्त है, बहुत सब्त है, बहुत सब्स्टिक, नौ, नौ अट अट ओल, दीजिए, मेरी बेटी आपी, नमस्ते, नमस्ते, सुरिश दिखाई नहीं दे रहा है, यहीं कहीं बात खेलने गया होगा, ओ, वो तो मुझ पर जान देता है, जब भी देखो, मुझे रमेश की मंमी, रमेश की मंमी कहकर ही पकारता है, और यहाँ आपका वही नाम है, यह बात है, बैठी ना, पहले आपकी? नहीं, क्यों? पहले मैं रिटार हो गया हूँ, लेकिन हूँ तो पुलिश इंस्पेक्टर, आप ठहली कलेक्टर, आपके सामने मैं कैसे बैच सकता हूँ? आजी छोड़िये कलेक्टर वा लक्टर, प्लीज से दा यह दफतर नहीं, घर है, रखी बहाद दिन हुए आपसे मिले, मैं रही मिलना चाहती थी आपसे, एक बार पुछ नहीं आपके, पुछी? कुछ नहीं, मैं सर्फ यही पूछना चाहती थी, कि जो कुछ हमने सुना हो, जा सुना आपने? यही के, दफतर में जितना आप सखत रहती है, घर में तो ही नहरम हो जाती है, सुरेश कह रहा था, यह बात है, खर, मैं इस काम के लिए आई हूँ, हो तो पहले बता दूँ, क आप चाइवाय नहीं पीजेगा, चाइवाय फिर कभी, एक दिन आउंगी और खूप पेट भर के खाना खाके जाऊंगी, हम, अच्छा, अर्य लिए, मैं तो, मैं तो बच्चीनों वे सातीय जा रही हूँ, वो भी पुलिस इंस्पेक्टर के सामने है, हाँ, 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 हा क्यों, मैं यहां नहीं आ सकती, यह नहीं मेरा मतलब है, आपने यहां आने का कश्ट कैसे किया, यह तो हम दोनों का नीजी मामला है, सीमा, तुम्हें मालूम होगे है, यह कौन है, हाँ, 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 यह इठी तरह जानती है, कि मैं यहां की कलेक्टर हूँ, अच्छा जानुरे शाहिं उल्काव, देखा पिताजी, वो मेरे बच्चों को कितना प्यार दरती है, क्या आपको ऐसा लगता है कि वो मेरे साथ दोगा करेगी वो भी तुम है कह रहे हैं यह भी तुम ही कह रही हो मैं आई है मैंने देखा पूछा क्यों नहीं क्यों आई हूं क्या मेरे पूछने पर ही बताओगी कालग्ठेश अन्मष्टमी के उत्सवा पर मुझे अपनी हां बुलानी आई थी जाओ या नहीं जाओ या नहीं तुम्हारी मर्जी तुम्हारा मतलब है ना जाओ मैंने ये कर पाद नौ नमबर की बस जाती है उस तरफ मैं बस में नहीं जाओंगी वो मेरे लिए गाड़ी भेज रही है आये नमस्ते आये सिमा जी बड़ी खुशी हुई कि आप आई आप खुद बुलाने आई और मैंना आती आव सुरे जानी ओ आव नमस्ते मैदब जाकी में गाना नहीं होगा क्या क्यों नहीं होगा जब सीमा जी आई है तो ज़रूर होगा मैं नहीं नहीं कहने से छुटकारा नहीं मिलेगा गाना तो पड़ेगा यूमाला हाँ सीमा आप गाएंगी तो मैडम गाएंगी है न मैडम मैं हाँ हाँ ज़रूर गाउंगी चलो वहाँ चलकर बैठे आओ हाँ मन मंदिर में प्रिये कडेरा ना ही कोई तूजा एक मन में महमान है दो एक प्रीत है दूजी पूजा ये जूटी बात है ये सची बात है तुम न मानो न मानो तुम न मानो दिन दिन है रात रात है ये जूटी बात है ये सची बात है तुम न मानो न मानो तुम न मानो दिन दिन है रात रात है ये जूटी बात है ये सची बात है ये जूटी बात है ये सच्ची बात है एक जियाँ भी एक प्याब से है कहना अपना दोने नोने मिलकर देखा जीवन का हर सपना कोई एक दी में जन सकती है देखो एक ही बाती एक बाती के हो सकते हैं दो पतंगे साथी कोई अकेला अकेला कोई अकेला ना ही रे छाया सास है ये जूटी बात है आओ ये सच्ची बात है हाँ ये जूटी बात है ये सच्ची बात है और किसी का नाही खामा का है बनसरवाला रुख मीन सोचे क्रिश्न तो सारे जगता है रखवाला चुक्यू हो गई गाई है ना सब लोग देख रहे हैं गाई चिक हुआ है राम हुए खे एक हिराम किसी ता तुम से जीते कान के तुम करची हो हो बतरिता तुम ना पानो ना पानो तुम ना पानो तुमने खाई आजमात है ये जूटी बात है, ये सची बात है एक पीड के पढ़ती है धरती पे एक ही छैया एक शरीर में होती है दो अखिया और दो बैया एक साजन के एक सजनी दूजी का नाम है सोतन सोतन भी तो होती है अपने प्रीतम की जोगन सो बातों की सखीरी सो बातों की जान लो ये एक बात है ये जूटी बात है ये सची बात है ये जूटी बात है ये सची बात है पिता जी, मैंने उसे गुमा फिरा कर सच्चा जानने के कोशिश की, लेकिन उसे साफ नफ्जों में चवाब दे दिया, मुझे तो ऐसा लगता है, कि उसने इंस पिशारी खिरने को पैसला करिया है, आप ही कहिए, कि आप दे मुझे खामोश रहना चाहिए, बेटी, जो पेर जमीन पर बिलकुल सीधा खड़ा हो, उसकी जए जमीन के नीचे एतनी टेड़ी हो सकती है, इसका मैंने कभी फैल नहीं किया, सीमा, अब हम और जोखा नहीं खानी है, वक्त आ गया है, कि मैं मुझे से रूबरू दो दो बाते कर लूँँगा। मौहन, मैंने तुम से सर्फ एक बात मुझ खोल कर बात किती, और वो भी उस बद जब तुम शाजी से पहले सीमा को देखने आये थे, और आज दस बरस बात, जबान खोल कर बात करने के लिए मचबूर हो गया, अपनी उसी बेटी सीमा की बाबात, पिता जी गोल-गोल बात आज तक तुमने हमसे बहुत कुछ छुपाया है, बोलो, बता, जो कुछ हमने सुना है कैस अच्छ है, याद रखो, बच्चे भगवान कर रूफ होते हैं, सर्सेज बोलो, तेखा पिताजी, इन्होंने हाथ हे टालिया, इसका मतलब इन्होंने सब कुछ कुभून कर लिया, मुझसे कुछ मत बूचे, कि दोनों आज शादी कर रहे हैं, सच, अबे, जो हमने सोच लिया, वही सच, लेकिन तुम लोग मुकरना नहीं नहीं, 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 लेकिन गुरू, यह शादी हो, होगी कहा, अबे, ऐसी शादी मंदिर में होती है, और कहा, इस तो मंदर की गंटी, उसकी घरवाली को भी नहीं दुनानी चाहिए, हेलो, कौन सिमाजी चाहिए, रानी की मा, तुम्हारा टेलीफोन, पिर दी टेलीफोन, अभी आए, हेलो, कौन, हम आपके शुब चिनता, कहिए, या शुब शुचना देनी है, आज शुब दिम शुब मुहरों पे शुब विवा, यानी चादी, किस की, अरे वाँ, आप तो ऐसे बोल रही हैं, आपको कुछ पता ही नहीं, आपके पती मोहन बाबु की, कलेक्टर आशा देवी के साथ, आज सुबा मंदिर में हो गई, हम लोग प्रिती भोजन में जा रहे हैं, आप भी तश्रीव लाइए ना, आपर टैर अरे पपो, तु यह क्या कर रहे हैं? आँ ने मिल्कू मिठाएं दिया अरे वारे तेरे नसीब उस मिठाएं देती हैं, और मुझसे मीठी बात तक नहीं करती है जब-बंद तक तु ऐसे कणषा काम करते रहों के, कौन तुम से मिठी बात तक तक मैं मजग में करता हूं time pass के लिए माला जी मैं उतना बुरा आदमे नहीं हूं जितना तुम समझती हो मैं कव कहते हूं तुम बुरे हो आदमी बुरा नहीं होता आदतें बुरी होती है अब आदत छूटती नहीं तो मैं क्या करूं आई है जान के साथ और जाएगी जान के साथ जी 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 ऐसी महनुस बात पूछे मत निकालो इससे तो अच्छा है कि तुम अच्छे बन जाओ तब अच्छा किसके लिए बनुग इस दुनिया में कौन है मेरा मैं हूँ आंटी है तेरा जवाब नहीं है पपू क्यों माले जी आंटी अब अब आंटी नहीं अब तो मम्मी बोल लाइन किलियर हो गई है इसके दूद का टैम होगे बोतल दूँ बहन मैं तुम्हारे पती के बारे में अच्छी तरह जानता हूँ दूसरे क्या कहते हैं मैं इस पर बिल्कुल विश्वात नहीं करता और तुमसे भी यही कहने आया हूँ कि हमें किसी को छीटे उड़ाने का मुका नहीं देना चाहिए ठीक है ना दूसरी क्या कहते है इस बात को जाने दीजे अगर भया आप अपने दिल पर हाथ रुके कहिए कि आपका दिल क्या कहता है कि तुम मुझसे पूछ रही है मैं जिस भगवान की पूजा करता हूँ अगर वो खुद भी आकर कहें कि मोहन ने कुछ गल्सी की है तो भी मैं विश्वात करने वाला नहीं मामा बाहर किलोने वाला आया है मुझे पैसे दो मा दो मा दो ना क्युतं करें मुझे जाना जानी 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 देखा हमारी शादी के फोटो के पीछे इजोने कौन सी फोटो चपा के रखी है अब बोलिये अब बोलिये क्या राय है उनकी बारे मैं आपकी मैं जिस भगवान की पूजा करता हूँ उससे भी जाना विश्वात किया मैंने बोल थी लेकिन मेरे भगवान ने मेरी आथी फोल दे कि मैं कितना बड़ा मूरक बनावात है अच्छा बेहन मैं चलता हूँ हलो मैं कलेक्टर राशा बोल रही हूँ कौन सीमा जी आप कहिए क्या बात है मैं आपसे कुछ पूछना चाहती हूँ पूछना है और हो भी फोन पर आज शामकाप मेरे घर आजाए या तुम्हे खुद आपके घर आजाओंगी यह नहीं बात बहुत जरूरी है जवाब अभी जानना चाहती हूँ अभी? पूछी आपकी शादी हो चुकी जी मैंने पूछा आपकी शादी हो चुकी है हाँ मंदर में न यह आपके पूछ रही है मेरे सावर का जवाब देजी आपकी शादी मंदर में हुई है न? हाँ क्या मैं जान सकती हूँ कि आपके पती कौन है? मेरे पती? मैंने पूछा आपके पती कौन है महरमानी करके बताइए देखिए सिमा जी मैं आपके घर आउँगी और आपको सब कुछ बता दूँगी उसकी कोई ज़रूत नहीं आपके शादी मेरे पती से हो चुकी है बोलिए यह सच है यह नहीं हाँ यह सच है सिमा जी हमारी शादी हो चुकी लेकिन लेकिन जैसे आप सोच रही हैं हमारी शादी आज यकर लहीं दत साल पहले हो चुकी है मैं नहीं चाहते थी कि मेरे वज़े से आपका सुखी संसाथ उजड़ जाए इसलिए मैंने इस राज को आज तक छुपाय रखा सिमा जी सिमा जी सिमा जी सिमा जी हलो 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 सिमा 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 सीमा, सुरेश, तुने अपनी माँ को देखा नहीं तो कहां चली गई पितर जी, मैं जा रही हूँ मैं अपने पती के रास्ते काटा नहीं बनना चाहती मैं जा रही हूँ ताकि वो उस कलेक्टिने के साथ सुखी रह सके मेरी तलाश न कीजिए आपकी सीमा नाजी, नाजी नाजी, नाजी क्या वा सुरेश? मा कहीं चली गई नाजी भी यह चित्थी बढ़कर कहीं चली गई नाजी मौहमेटे, मौहमेटे काता हो गया इमागर को चली गई चली गई? सीमा मौहमेटे आपकी यह संप क्या स्टी गई यह सुर्ण प्रॉब क्या जी ख adap पक्राद कर लो कि कि लगना था जाम कि लुटीर दुटीर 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 हुग कि लिए कि लिए लुटीर। देमग देमग झाल शेदी झाल जसके भर यो बाल एकालादया भर दालwriting प्रूजरी माँ! रोगो सीमा! तोर्थोपर गईवेवां बारू भट्टलावाला? आपईजा करने पाभुजी वा? तोर्थो! तोर्थोपर! झीमा, मेरे बांको झीमा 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 झीमा, झीमा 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 इंभा ! इमा ! मुझे EMAफ कर दो सीमा, हाथ जोड कर मैं तुम्हें रोकना सकी, इसलिए मुझे तुमपर हाथ उच्ञाना पड़ा तुम ने फोनपर मुझे से यE पूछा, कि मैंने तुम्हारे पती के साँ शादै किया लेकिन तुमने मुझसे यह नहीं पुछा, कि हमारी शादी कब हुई, मैं क्यों पूछू, मुझे सब मालूम है, तुम्हारी शादी आज हुई है, वह भी किसी मंदर में, यही तु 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 कि मेरी वज़े से तुम्हारे परिवार में दुख की पर्चाई भी ना पड़े क्या हाँ शाय तुम्हे मेरे कहने पर विश्वास नहीं होगा लेकिन यकिन मानो सीमा मैं अपने बच्चे की साउगन ठाकर कहती हूँ मैं जो कुछ भी कह रही हूँ बिलकुल सच कह रही हूँ हाँ सिमा हाँ यकिन मानो सीमा नीचे आओ से भारूद बटने वाला है नीचे आओ सिमा यहां खत्रा है चलो यहां से जाओ सीमा चलती जाओ सब работает सीमा थीमी सीमा सीमा जाओ सीमा सीमा झाल झाल मेरी हालत कैसी है ची मेरी हालत अच्छी है अच्छी है तुम अच्छी हो जाओगी डॉक्तर हा मेदम आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी यह बात है और इसको तसली देने के लिए जूट बोलना यह आपकी अच्छी आदे था डॉक्तर लेकिन लेकिन जो शक्स मौत के मुँ में खड़ा हो उसे जूट बोलना ठीक नहीं जे समेश घबराये मत मैं असे कमसूर देल नहीं कि अपनी हाले चानते ही रोपड़ू मैं जानती हूं मैं जिन्दा नहीं रहूंगी और इसके मुझे चिंथा भी नहीं लेकिन लेकिन वो कैसी है सीमा कैसी है शीजाले वो बिलकुल अच्छी है आपने मुझसे कहा मैं अच्छी हूं उसे तरह न जी नहीं वो सच मुझ अच्छी है मगर, मगर, मगर क्या, डॉक्टर, बोली, बोली क्या हुआ उसे, डॉक्टर मेरे पास सबस्त नहीं है, जल्दी बोली, प्लीज, प्लीज, जिरज रखिए मेडम, सीमा जी देख नहीं सकते, उनके आखी चली गई, हमेशा के लिए चली गई, नहीं, डॉक्टर, नहीं, मैं अपनी आउकों कॉपरेशन नहीं करवाना चाहती, अपनी दीदे पर शक्षर के, बहुत बड़ा पास किया है मैंने, और मुझे इस पास के सजा मिल गई है, देखिए, इस हालत में आपको ज्यादा बोलना नहीं चाहिए, आप आराम से लेती र आप शवास है कि तुम फिर से देख सापूंगा, मा कब आएगी नाना जी, मा आजाएगी बिटे, तेरी मा बिलकुत ठीक है, वो आज ही आजाएगी, जाओ, खेलो बिटा, जा, चे मा जी, अब मैं पट्टी खोल रहा हूं, उसके बाद धिरे धिरे चाहिए ऐँ के खोलीये मैं देख सकती हूँ, हाँ, मैं सब कुछ देख सकती हूँ सीमा, बेटी, हाँ पिताजी, मैं सब को देख सकती हूँ आशिण देदी से में काOoh Quindi का है बुझे उनसे मिलना है उनसे माफी मांगनी है चलो से मगर चलते है क्यों कि बीटी से नियंसे मिलने यहका यहां जलो पहले आइले चलो डीडे़ि आशा डीडी की इस यह सथ नहीं हो सकता है मैं जटी सीमा सीमा रो मत सीमा आशा अब भी हमारे साथ है तुमारी आखों में जिन आखों से तुम मुझे देख रही हो वो आशा की है क्या? हाँ मरने से पहले आशा तुमें अपनी आखें दे दे कहना तो वह बहुत कुछ चाहती थी लेकिन वाक्त नहीं था ये ये खत वह तुमारे ले छोड़ गई है खत? हाँ इसे तुम खुद ही पढ़ लेना प्यारी बहन लोग शायद कहेंगे तुम्हें अपनी आखें देकर मैंने बहुत बड़ा त्याग किया है लेकिन ये मेरा त्याग नहीं बलके मेरी खुदगर्दी है मेरा स्वार्थ है दुनिया की हर स्तुरी चाहती है जब तक वो खुद जिन्दा है वो अपने पती को देखती रहे मैं भी यही चाहती थी लेकिन जीते जी मुझे ऐसे अवसर बहुत कम मिले शाद इसी कमी को पूरा करने के लिए अब मुझे ऐसा सोभग्य मिला है जिससे मैं तुम्हारी मदद से अपनी मृत्यों के बाद भी अपने पती को देखती रहूँगी इसके लिए मैं तुम्हारी बहुत बहुत एहसान मंद हूँ सीमा, मैंने तुम्हे अपनी आखें इसलिए दी हैं ताकि तुम्हारी जिंदगी में हमेशा उजाला हो तुम्हारे चेहरे पर सदा मुस्कुराहट रहे तुम कभी ना रोना देखा, तुम्हारी आखों से आखों बह रहे हैं सीमा, तुम्हें मेरी आखों का गलत उपियो करने का कोई अधिकार नहीं मुझे उमीद है, तुम अपनी दीदी की इस प्राटना को कभी नहीं भूलोगी कभी नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं नहीं, नहीं दिदी, मैं कभी नहीं रोंगे तुम्हारी नाखो में, कभी आजवाने नहीं दूंगे कभी नहीं दिदी कभी नहीं, कातथ mike टुम्हारी नहीं सर्व घुम्हारीक आर। स्सक्राइ्ण